नमस्ते और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का F T R three point zero की जो वीडियो सीरीज चल रही है उसमें। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, गणितीय योग्यता का भाग एक आज हमारा है। मैं हूं सौरभ और हम गणितीय योग्यता को पांच अलग अलग वीडियोस में कवर करेंगे। ठीक है, तो आप जैस, जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि सीसैट में गणितीय योग्यता जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है आपके सीसैट को क्वालिफाई करने के लिए। और सीसैट जो है इसमें मिनिमम आपको कम से कम तैंतीस परसेंट तो लाना ही है किसी भी हालत में। तो हम इसको पांच वीडियोस में कवर करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और उसके अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि हम भाग एक की बात करते हैं, इस भाग एक में हम क्या क्या टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। सरलीकरण या और एवं करणी एवं घातांक रहेगा, वर्ग वर्गमूल, घन घनमूल, संख्या पद्धति, अनुपात समानुपात, औसत और मिश्रण। इन सब टॉपिक्स के अंदर से जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो के अंदर तीस क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए मेरे साथ बने रहिए शुरू से आखिरी तक, क्योंकि ना सिर्फ हम यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे बल्कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स भी आपके यहाँ पर क्लियर होते जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, जीरो पॉइंट चार जीरो चार के घात दो और विभाजित करना है आपको zero point zero zero eight और गुना में है जीरो पॉइंट टू के घात छह is equal to वहां पे दिया हुआ है बराबर है जीरो पॉइंट टू के ऊपर क्वेश्चन मार्क, ठीक है, प्रश्न चिन्ह है। आपको प्रश्न चिन्ह की जगह पे क्या आएगा ये हमें ज्ञात करना है। देखिए ये करणी एवं घातांक का एक जो सूत्र है वो यहाँ पर हमें लगाना है। क्या क्या फॉर्मूलाज होते हैं एक बार फटाफट देख लेते हैं। पहला फॉर्मूला ए के घात m गुणा ए के घात n होता है। तो हमारे जो यहाँ पर घात में जो वैल्यूज है वो ए के घात में m plus N हो जाता है जब बीच में गुणा हो। वहीं आप अगर विभाजित कर रहे हैं तो m minus N हो जाएगा, यानी उधर पे आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है, घटा दिया जाएगा। और अगर घात आधार दोनों के बराबर है तो घात में जो संख्या होगी वो भी बराबर होगी। ये तीसरा सूत्र है। चौथा जो है a के घात m के घात n जब होता है ये बराबर होता है a के घात n के घात m, और ये दोनों बराबर होते हैं a के घात mn के। तो आइए इन फॉर्मूलाज के आधार पर इस सवाल को हल करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि सबसे पहला वैल्यू आप देख पा रहे हैं यहाँ पर है जीरो पॉइंट जीरो फोर, और जीरो पॉइंट जीरो फोर का मतलब होता है जीरो पॉइंट टू के घात दो, और ये जो zero point zero zero eight दिया हुआ है इसका मतलब होता है जीरो पॉइंट टू के घात में तीन। तो अगर मैं यहां से इसको लिखना स्टार्ट करूं, देखिए पहला जो वैल्यू है वो हो गया जीरो पॉइंट टू के घात दो, और उसके घात में भी दो चढ़ा हुआ है क्योंकि जीरो पॉइंट जीरो फोर जो था वो इतना था, ठीक है। और अगला जो वैल्यू है इसको हम क्या लिखेंगे, डिवाइड में आ गया जीरो पॉइंट टू के घात में तीन आ गया, गुणे में जीरो पॉइंट टू के घात यहाँ पे कितना है छह।
अब देखिए यहां से हम इसको फॉर्मूला लगाना स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा a के घात m के घात n है तो ये a के घात mn होता है। तो देखिए ये टू के पावर में टू है तो हम ज़ीरो पॉइंट टू के घात में यहाँ पर कितना चढ़ा देंगे, चार चढ़ा देंगे। फिर मैंने कहा अगर यहाँ पर डिवाइड हो रहा है, अगर दो संख्या विभाजित हो, हो रही है तो उसके घात में जो है वो माइनस हो जाता है, मतलब हमको माइनस में तीन करना पड़ेगा। और अगर गुणा हो रहा है तो गुणा होने का मतलब आपको घात को क्या करना है, जोड़ना है, तो यहाँ पर आपको प्लस छः करना पड़ेगा। अब देखिए ज़ीरो पॉइंट टू के घात में चार प्लस छः होता है दस, माइनस तीन करोगे तो सात आएगा। और यहाँ ज़ीरो पॉइंट टू के बराबर दिया हुआ था क्वेश्चन मार्क, तो यहाँ से हमने देखा कि अगर आधार दोनों का बराबर है तो घात भी दोनों के बराबर होते हैं, तो ये दोनों बराबर है, मतलब यहाँ प्रश्न चिन्ह की जगह पे क्या आएगा, सात आएगा। सी जो है इस सवाल का सही उत्तर है। आशा करता हूं कि ये पहला सवाल आपका बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर है, देखिए दिया हुआ है माइनस टू के घात पांच, ठीक है, इंटू मल्टीप्लाइड में है गुणा में दो के घात में माइनस पांच गुणे तीन के घात में तीन, इसका मान हमें ज्ञात करना है। तो देखिए क्या क्या सूत्र लगने वाले, पहला ये तो हम देख ही चुके हैं, दूसरा ये भी हम देख ही चुके हैं, तीसरा देखिए अगर a के घात में माइनस एन है, जैसे दो के घात में माइनस पांच है, इसका मतलब होता है a के घात में n, मतलब ये अगर घात में नेगेटिव ऋणात्मक संख्या आ गई तो आप उसको विभाजित कर दोगे, उसको आप हर में ले आओगे, ठीक है, और ऊपर में आप घनात्मक संख्या आप लिख सकते हैं, n लिख सकते हैं। तो देखिए अगर हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं तो माइनस टू के घात पांच हो गया, और ये गुणे में देखिए अगर ये यहाँ पर पावर में माइनस है तो ये उल्टे हो जाएगा, यहाँ पे माइनस टू के पावर फाइव हो जाएगा और गुणे में तीन के पावर तीन यहाँ पर आगे रहेगा। तो अगर माइनस के पावर में विषम संख्या है, माइनस के पावर में विषम संख्या, तो माइनस का बत्तीस आएगा और गुणे में यहाँ पर प्लस का बत्तीस आएगा, क्योंकि दो के घात पांच का मतलब क्या होता है, दो के घात पांच का मतलब होता है दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, एक दो तीन चार पाँच, जो कि होता है बत्तीस, ठीक है। तो हमने यहाँ डायरेक्ट लिखा हुआ है, गुणे यहाँ पर सत्ताईस आ जाएगा और बत्तीस से बत्तीस कट गया और माइनस यहाँ बचा तो माइनस का सत्ताईस। उत्तर डी ऑप्शन जो है यह सही उत्तर है इसका, माइनस का सत्ताईस। आशा करता हूं कि ये दूसरा सवाल भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बढ़ते हैं तीसरे सवाल की ओर। तीसरा सवाल आ चुका है, आइए इसको हल करने की कोशिश करेंगे। अब दो के घात x बराबर है बत्तीस के घन मूल करणी घात में है तीन, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, देखिए ये फॉर्मूला यहाँ पर यूज करना है हमें कि a के करणी घात में यहाँ पर n लगा हुआ है और घात में पूरे के m लगा हुआ है। जब भी इस तरह का आपके a के पावर में चल रहा है तो आपको करना क्या है, a के घात m बटे में n आ जाएगा आपके घात में। तो देखिए अगर हम यहाँ पर बत्तीस को लिखें तो बत्तीस आप जानते हैं दो के पावर में कितना होता है, पांच होता है, ठीक है, अभी देखा था थोड़ी देर पहले। और यहाँ पर तीन है करणी घात में और ये टू के पावर x है, तो मैंने कहा कि ये हो जाएगा दो के घात पांच बटे तीन, ठीक है। इसी फॉर्मूले को यूज करते हुए हमें पांच बटे तीन लिख दिया। और अगर आधार दोनों के बराबर है तो पावर भी बराबर ही रहेंगे, मतलब x बराबर कितना हो गया, पांच बटे तीन हो गया।
तीन तीसरे क्वेश्चन का उत्तर भी आ चुका है डी ऑप्शन। आशा करता हूं कि आपसे जरूर ये सवाल बन गया होगा। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। चौथा यहाँ पर सवाल आ चुका है, तो ये भी घात और करणी का ही है। इसमें देखिए सवाल में क्या सूत्र लगने वाले हैं। अगर ए के घात m गुणे b के घात m, अभी तक हमारा आधार बराबर था लेकिन यहाँ पर हमारा जो है घात बराबर है, तो पहले आप गुणा कर लीजिए, मतलब a और b को गुणा कर दीजिए, बाद में आप वहां पे घात में m चढ़ा दीजिए, बात एक ही है। तो देखिए मुझे एक बात पता है कि अड़तालीस का मतलब यानी अड़तालीस का मतलब होता है सोलह गुणे तीन। तो अगर इसके घात में यहाँ पर माइनस टू बटे सात लगा हुआ है, इसका मतलब हो जाएगा सोलह के घात माइनस टू बटे सात और गुणे में माइनस टू बटे सात, तीन के घात में भी यहाँ पर आप चढ़ा के लिख सकते हैं, क्योंकि अगर ए गुणे बी जो है अड़तालीस है, ए को हमने अलग लिख लिया, बी को हमने अलग लिख लिया, इस तरह से तो लिख ही जा सकता है। अब देखिए इसको अगर हम खोल के लिखते हैं इस तरह से, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन के घात माइनस टू बटे सात और मल्टीप्लाइड बाय तीन के घात यहाँ पे माइनस टू बटे सात, और बाहर यहाँ पर पहले से सोलह और तीन के घात तो कुछ लिखा ही हुआ था, सिक्सटीन के घात माइनस कितना था पांच बटे सात, और गुणे में यहाँ तीन के घात भी माइनस पांच बटे सात लिखा ही हुआ था। अब हमें एक बात पता है कि ए और बी, ए और ए के घात में m और n है, दोनों के बीच में गुणा है तो क्या हो जाता है, दोनों जुड़ जाते हैं। मतलब देखिए यहाँ पर भी सोलह, यहाँ पर भी सोलह, तो ये जो घात है ये दोनों क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। माइनस दो बटे सात प्लस माइनस पांच बटे सात का मतलब क्या होता है, आप कहोगे माइनस टू प्लस माइनस five होता है, माइनस का सात बटे सात, मतलब ये आ गया माइनस का एक। बात समझ में आई? तो हमें करना क्या है, इसे जोड़ना है, मतलब सिक्सटीन के घात यहाँ पर दोनों को जोड़ोगे तो माइनस एक आएगा, और यहाँ पर भी तो देखिए एक तरह से माइनस टू और ये बटे सात और माइनस पांच बटे सात ही है, जो कि जोड़ने पर कितना आ रहा है, माइनस एक आ रहा है, मतलब तीन के घात में माइनस एक आ गया। तो अब हम एक बात जानते हैं कि ये इसका मतलब होता है एक बटे सोलह और इसका मतलब होता है एक बटे तीन, इसका भी हम सूत्र देख चुके हैं, मतलब एक बटे अड़तालीस जो है इसका उत्तर हो गया। ठीक है, बी ऑप्शन जो है ये सही जवाब है इस सवाल का। आशा करता हूं आपको बहुत अच्छे से ये भी समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला सवाल देखेंगे। पांचवा सवाल यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। फिर से एक बार हमें यहाँ जो फॉर्मूला है, देखिए इन सब में सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी थी, तो हमको ये फॉर्मूला यूज करना है कि ए के घात m और n जो होता है इसके घात में चढ़ाओगे ये बराबर होता है ए के घात में n और घात में m बराबर होता है ए के घात में mn। आइए इसे हम हल करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहली बात तो मुझे यहाँ पर वैल्यू दी हुई है दो के पावर एक बटा दो, तीन के पावर में यहाँ पर घात में एक बटा तीन दिया हुआ है, फिर आठ के घात में यहाँ पर एक बटा आठ है और नौ के घात में एक बटा नौ है। अब देखिए इसको जब सॉल्व करने हम जाते हैं तो देखिए इन चारों ऑप्शन में से कौन सी संख्या सबसे बड़ी है हमें निकालनी है। जब तक घात में आप आधा, एक बटा तीन, एक बटा आठ, एक बटा नौ लिख कर रखोगे तब तक आप इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, दो, तीन, आठ और नौ का लघुत्तम समापवर्त्य यानी एल सी एम निकालना होगा। क्या निकालना होगा, ल स यानी कि लघुत्तम समापवर्त्य निकालना होगा। और ये होता है नौ और आठ का मल्टीपल, मतलब कि कितना, बहत्तर हो जाएगा। अब करना क्या है, देखिए दो के घात एक बटा दो, तीन के घात एक बटा तीन, आठ के घात एक बटा आठ और नौ के घात में यहाँ पर एक बटा नौ था। तो हम क्या करेंगे, सबके घात में बहत्तर चढ़ा देंगे। यहाँ पर यहाँ पे भी इसके पावर में बहत्तर चढ़ा देते हैं, यहाँ पर भी इसके पावर में बहत्तर और लास्ट वाले के पावर में भी यहाँ से हम बहत्तर चढ़ा देते हैं। तो इससे होगा ये कि मुझे एक बात पता है कि a के पावर m के घात n जो होता है a के पावर mn होता है, मतलब अब ये गुणा होंगे। तो गुणा करने जाओगे तो ये जो दो है इस बहत्तर से कटेगा तो यहाँ दो के घात में कितना आ गया आपका होगा थर्टी सिक्स। तीन इस बहत्तर से कटेगा तो यहाँ पर आ जाएगा तीन के पावर में चौबीस आ जाएगा। आठ इससे कटेगा तो यहाँ पे नौ आ जाएगा, आठ के पावर नौ, और नौ इससे कटेगा तो नौ के पावर आठ आ जाएगा। अब देखिए हमारा कंपैरिजन थोड़ा आसान हो गया। यहाँ दो है लेकिन यहाँ पर आठ है। आप जानते हैं आठ को दो के घात तीन लिख सकते हैं और पावर में नौ है, मतलब इसको हम काट के इस तरह से भी तो लिख सकते हैं, a के पावर m के पावर n मतलब दो के पावर सत्ताईस, और ये जो नौ है, नौ का मतलब होता है तीन का स्क्वायर के पावर में यहाँ पर आठ है। तो मैं इसको हटाकर यहाँ पर क्या लिख सकते हैं अपन, दो गुने आठ मतलब कि तीन के पावर में सोलह। तो हमने क्या किया, ये जो संख्याएं थी इसके घात में बहत्तर चढ़ा दिया, तो सारे के सारे के घात में हमने बहत्तर चढ़ाया, फिर हमारे पास चार संख्या निकल के आ गई। अब हमारा काम आसान हो चुका है। यदि मैं इसको और इसको कंपेयर करूं तो जानते हैं कि ये ज्यादा बड़ा है, मतलब ये सबसे बड़ी संख्या तो नहीं हो सकती, और ये तीन के घात सोलह तीन के घात चौबीस को कंपेयर करें तो ये ज्यादा बड़ा है, मतलब ये सबसे बड़ी संख्या नहीं हो सकती। अब हमारे पास दो संख्या बच गई, इन दोनों में कौन सा बड़ा है ये निकालना है। इसके लिए हमें पावर को बराबर करना पड़ेगा। अब हम आएंगे छत्तीस और चौबीस के महत्तम समापवर्तीय। महत्तम समापवर्तीय जो होता है वो होता है बारह, एच सी एफ बारह। तो देखिए अगर मैं इस छत्तीस को इस तरह से लिखूं दो के घात तीन गुणे बारह तो कोई गलती तो नहीं है, और साथ में तीन के घात इसको लिखूं दो गुणे बारह तो भी कोई गलती नहीं है। और हम जानते हैं कि अगर गुणे में कोई दो संख्या है तो आप एक को अंदर घात में चढ़ाकर दूसरे को ऊपर ही रख सकते हैं, मतलब ये जो है ये हो सकता है दो क्यूब के घात बारह, और यहां पर इसको लिख सकते हैं तीन स्क्वायर के घात बारह। मतलब देखिए ये हो गया आठ के घात बारह और दूसरा जो संख्या है ये हो गया नौ के घात बारह। अब आठ बड़ा है कि नौ बड़ा है, क्योंकि घात में तो दोनों बारह के बारह ही है, मतलब ये तो बड़ा हो नहीं सकता, नौ ज्यादा बड़ा होता है, मतलब नौ किसके करस्पॉन्डिंग था, इस संख्या के करस्पॉन्डिंग था, मतलब सबसे बड़ी संख्या जो है वो ये वाली हो जाएगी तीन के घात एक बटा तीन। आशा करता हूं कि इस पूरे कैलकुलेशन को हमने कैसे किया है, छोटी छोटी बातों को हमने ध्यान रखा, एल सी एम एच सी एफ का जो कि पावर में है, और हम बराबर करते करते इसको हम तोलते गए कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। इस तरह से हम सबसे बड़ी संख्या तक पहुंचे और हमने पता किया कि कौन सी सबसे बड़ी संख्या है। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल पे। तो अगला सवाल यहाँ पर अब संख्या पद्धति से हमने लिया हुआ है, रिमाइंडर से, जो कि आपका सवाल है। देखिए ग्यारह के घात अड़सठ माइनस नौ के घात अड़सठ को चालीस से विभाजित करने पर शेषफल कितना बचेगा।
देखिए इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हमें छोटा सा एक सूत्र पता होना चाहिए और वो सूत्र यह है। यहाँ पर एक फॉर्मूला लिखा हुआ है, इसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखिए पहला और तीसरे को पहले पढ़ते हैं। ये n जब विषम होता है और n जब विषम होता है तब क्या होता है ये पहले समझिए। पहले और तीसरे को a के घात n plus B के घात n और a के घात n minus B के घात n जब है, यदि n विषम होता है तो ये संख्या a plus B से पूरी तरह से विभाजित होती है और यहाँ पर ये संख्या जो है ये a minus B से पूरी तरह से विभाजित होती है। इसको आप कॉपी में नोट करके रखिए कि a के पावर n और b के पावर n जो है a plus B से पूरी तरह से कटती है यहाँ पर, और a के घात n minus B के घात n है a minus B से पूरी तरह से विभाजित होती है। लेकिन जब n सम संख्या होती है, जब n सम संख्या होती है तब आपको ये बात ध्यान रखना है कि a के घात n plus B के घात n है किसी के द्वारा भी विभाजित नहीं होती, ना तो a plus B से विभाजित होगी ना तो a minus B से विभाजित होगी। लेकिन अब इस आखिरी वाले जो सूत्र है इसके तरफ ध्यान देंगे, जब हमारा जो a के घात में आप सम संख्या रख रहे हैं, b के घात में भी सम संख्या रखे यानी n सम संख्या है, तब आपका जो संख्या है ये पूरी संख्या है a plus B से भी विभाजित होती है और a minus B से भी विभाजित होती है, और इसी के ऊपर आधारित इस सवाल को हमने लिया है, ठीक है, चौथे वाले केस पर। अब देखिए हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो हमने देखा कि ये जो संख्या है ग्यारह प्लस नौ से भी विभाज्य है, ग्यारह प्लस नौ से भी विभाज्य है, क्योंकि अड़सठ जो है ये एक ये क्या है, एक सम संख्या है, और यहाँ से ये जो है ग्यारह माइनस नौ से भी विभाज्य है, और ग्यारह प्लस नौ का मतलब बीस, ग्यारह माइनस नौ का मतलब दो, तो अगर ये बीस से भी विभाज्य है, दो से भी विभाज्य है, तो बीस गुणे दो जो होता है ये होता है चालीस, मतलब ये जो संख्या है ये चालीस से भी विभाजित हो जाएगी। मतलब कि अगर आप इस संख्या को विभाजित करोगे तो यहाँ पर शेषफल कितना बचेगा, जीरो। बात समझ में आ रही? जैसे कि देखिए चार को चार से विभाजित कर रहे हैं, चार को चार से विभाजित करने का मतलब है चार गुने यहाँ पर एक, चार एकम चार होता है और जो शेष बचता है वो जीरो बचता है। तो अगर ये संख्या चालीस से विभाजित है तो शेषफल तो कुछ बचेगा ही नहीं ना। बात समझ में आई कि नहीं? आशा करता हूं कि आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। अगला सवाल देखते हैं। ए अनुपात बी, बी अनुपात सी और सी अनुपात डी हमको दिया हुआ है, हमसे पूछ रहा है ए अनुपात डी क्या है। चलिए इसका शॉर्ट ट्रिक पहले समझ लेते हैं। किसी भी सवाल में अगर ए अनुपात बी दिया हुआ है, बी अनुपात सी हमें दिया हुआ है और सी अनुपात डी यदि हमें दिया हुआ है और हमें निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, तो उसका शॉर्ट ट्रिक क्या है वो अभी समझते हैं। पहले तो लिख लीजिए ए अनुपात बी कितना था, तीन अनुपात चार था, बी अनुपात सी कितना था, आप कहोगे पांच अनुपात छह था, और लास्ट में यहां सी अनुपात डी था सात अनुपात आठ, सात अनुपात आठ, ठीक है। अब शॉर्ट ट्रिक समझिएगा, सबसे पहले ए निकालना है। ए निकालने के लिए क्या करेंगे, इन तीनों को गुणा कर देंगे तो हो गया तीन पांच और सात, ये हो जाएगा एक सौ पांच। फिर हम गुणा करेंगे बी के लिए। बी के लिए हमें क्या करना है, नीचे के दो लेफ्ट वाले और ऊपर वाले राइट को मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो यहाँ पर बी निकल के आ जाएगा। और बी का वैल्यू आप जानते हैं, ये हो गया बीस गुने सात मतलब कि एक सौ चालीस। इसके बाद आएंगे हम सी में। तो सी के लिए हमें क्या करना है, ऊपर के दो और नीचे वाले इसको इस तरह से मल्टीप्लाई करना है, मतलब चार गुने छह गुने सात करना है। क्या करना है, चार गुने छह गुने सात करोगे, इस तरह से मल्टीप्लाई करने पर आपका सी आ जाएगा अनुपात में। और आखिरी एक संख्या बची हुई है डी। डी के लिए हमें राइट वाले तीनों को मल्टीप्लाई करना है, यानी four into six into eight. Four eight जा बत्तीस होता है, बत्तीस में आप दो और मल्टीप्लाई करोगे हो जाएगा आपका चौसठ, चौसठ में तीन मल्टीप्लाई करोगे एक सौ बानवे, वन नाइनटी टू निकल के आएगा। अब हमसे देखिए पूछ क्या रहा था, हमसे पूछ रहा था ए अनुपात डी, तो हमको पहली संख्या लेनी है एक सौ पाँच और आखिरी संख्या लेनी है एक सौ बानवे, वन नाइनटी टू, ठीक है। ये तीन से कट जाएगा, तीन से दोनों कट जाएंगे, मतलब यहाँ पैंतीस बचेगा और यहाँ पर बचेगा आपका सिक्सटी फोर। ए अनुपात दिया गया पैंतीस अनुपात सिक्सटी फोर, यानी डी उत्तर जो है ये इसका सही जवाब है। आशा करता हूं कि ये जो अप्रोच हमने लिया इसको मल्टीप्लाई करने का, वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। औसत से रिलेटेड ये सवाल है, भारित औसत। देखिए सवाल को समझिए, यदि दस में से तीन छात्रों की आयु जो है वो बीस वर्ष है, चार छात्रों की औसत आयु इक्कीस वर्ष है और तीन छात्रों की औसत आयु बाईस वर्ष है, तो इनकी औसत आयु क्या है। देखिए भारित मात्रा जो होती है, अलग अलग मात्राओं का अलग अलग औसत हमें दिया हुआ है। क्यू वन मात्रा का औसत ए वन है, ठीक है, क्यू टू मात्रा का औसत ए टू, क्यू थ्री का ए थ्री, क्यू फोर का ए फोर और क्यू एन का ए एन है। तो भारित औसत का जो फॉर्मूला है, सूत्र है Q one A one plus Q two A two plus Q three A three Q N A N, ऐसा चलता रहेगा आपके अंश में, और बटे में टोटल संख्याएं जो होंगी वो हो जाएंगी Q one plus Q two plus Q three plus Q N. ये हमारा जो है फॉर्मूला है भारित औसत निकालने का। तो अगर हम इसका औसत निकालने को जाएं तो क्या आएगा बताइए। तीन लोगों का जो औसत आयु है वो बीस है, तो तीन गुने बीस कर लीजिए, प्लस चार छात्रों का जो है इक्कीस है, चार गुने इक्कीस कर लेंगे अपन, और आखिर में बाईस वर्ष है तीन लोगों का, तो तीन गुने बाईस, और यहाँ पर दस कुल लोग थे, मतलब तीन प्लस चार प्लस तीन, कुल लोग कितने हमारे पास दस है, तो यहाँ दस लिख लेते हैं। तो ये बन गया साठ प्लस ये बन गया चौरासी प्लस ये बन गया सिक्सटी सिक्स, छियासठ, यानी बटे में सौ दस आ जाएगा। और देखिए इन दोनों को जोड़ोगे तो ये डेढ़ सौ बन गया, डेढ़ सौ प्लस साठ मतलब दो सौ दस बन गया, दो सौ दस बटे दस यानी इक्कीस जो है, ट्वेंटी वन जो है इनका औसत आयु है। आशा करता हूं कि ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। भारित औसत के ऊपर ये सवाल था और भारित औसत का फॉर्मूला भी हमने यहाँ पर बता दिया आपको और हमने सॉल्व करके बता दिया। चलिए ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले सवाल यानी नौवीं क्वेश्चन की ओर। तो नौवां सवाल यहाँ पर आ चुका है, ये इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। एक साठ पृष्ठों की पुस्तक में प्रति पृष्ठ जो है एन लाइन है, यानी हर पृष्ठ के अंदर एन एन लाइन जुड़े हुए हैं। तो अगर मैं टोटल लाइन की बात करूं लाइनों की अगर हम बात करेंगे तो ये हो जाएगा साठ इंटू एन। अब ये कैसे आया, देखिए हमको ये पता है कि औसत बराबर पदों का योगफल बटे पदों की संख्या होती है। तो पदों का योगफल क्या हो जाएगा, इसको नीचे नीचे से आप इसको यहाँ पर लाएंगे और ये गुणे में हो जाएगा। तो औसत जो थी वो एन लाइन थी और टोटल जो संख्या थी वो साठ थी, तो लाइनों की जो संख्या हो जाएगी वो साठ इंटू एन हो जाएगी। अब आगे पढ़ते हैं, यदि लाइनों की संख्या को तीन से कम कर दी जाए तो पृष्ठों की संख्या दस बढ़ जाएगी। तो लाइनों की संख्या को हम तीन से कम करेंगे तो पृष्ठों की संख्या दस बढ़ जाएगी, मतलब ये हो जाएगा सत्तर। और इस शून्य शून्य को हम काट देते हैं तो ये सिक्स एन बराबर सेवन एन माइनस इक्कीस हो गया। तो ये एन इधर आएगा तो माइनस का एन बराबर माइनस का इक्कीस, तो एक एन जो माइनस माइनस है कट गया, मतलब एन बराबर आ गया इक्कीस, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस सवाल का सही उत्तर है, सही जवाब है। आशा करता हूं ये भी आपका बन गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आया हुआ है, आइए इसको हल करने की कोशिश करते हैं। इन भिन्नों को बढ़ते हुए क्रम में हमें जमाए जमाना है, ठीक है। तो देखिए बढ़ते हुए क्रम में किसे जमाना है, हमारे पास कुछ भिन्न दिए हुए हैं। यहाँ पर पहला वाला लिख लेते हैं दो बटा तीन, अगला वाला लिख लेते हैं चार बटा पांच, अगला वाला लिख लेते हैं यहाँ पर तीन बटे आठ हो गया, और लास्ट वाला जो भिन्न है ये एक बटा दो हो गया। अब देखिए इन भिन्नों का जो हर है, हर अलग अलग है। इन भिन्नों का हर की अगर हम बात करें तो ये है तीन पांच आठ और दो, तीन पांच आठ और दो। तो हमें क्या करना होगा, एल सी एम निकालना है, यानी लघुत्तम समापवर्त्य निकालना है इनका। तीन हो गया, पांच हो गया, आठ हो गया और दो हो गया। इससे क्या होगा, हम इन सभी हरों के जो लघुत्तम समापवर्त्य है वही हम इन सबका हर बना देंगे, ताकि हमारा जो न्यूमरेटर है वो अंश निकल के आ जाए अलग अलग, और फिर जिसका अंश बड़ा होगा वो संख्या भी बड़ी होगी। तो देखिए अगर हम इसका लघुत्तम समापवर्त्य निकालते हैं तो चालीस और यहाँ पर तीन यानी कि एक सौ बीस हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इन सभी भिन्नों को एक सौ बीस बना देंगे इनके हरों को। तो यहाँ पर भी हम एक सौ बीस बनाएंगे, अगले वाला जो आठ है इसको भी एक सौ बीस बनाने की कोशिश करेंगे और आखिरी वाले को भी एक सौ बीस बनाने की कोशिश करेंगे। तो हमने क्या किया, सारे हरों को एक सौ बीस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर यहाँ तीन है तो तीन में आप जानते हैं गुणे चालीस करना पड़ेगा, मतलब इस दो में तो गुणे चालीस करना पड़ेगा। मतलब पहला जो भिन्न है आप दो गुणे चालीस करोगे तो अस्सी आ जाएगा, पहला भिन्न बन गया। पांच में गुणे चौबीस करने से गुणे चौबीस करने से एक सौ बीस बनता है, तो चार में भी गुणे चौबीस कर दीजिए, बन जाएगा छियानवे। वैसे ही आठ में पंद्रह गुणे से एक सौ बीस बना, तो तीन में पंद्रह गुणे यानी पैंतालीस, और इस आखिरी वाले भिन्न में दो में साठ गुना करना पड़ता है, तो यहाँ पर भी साठ गुना करोगे एक में तो आ जाएगा साठ। आशा करता हूं कि ये स्टेप आपको पूरा समझ में आया होगा। अब देखिए जिसका अंश भरा बड़ा होगा वो संख्या भी बड़ी होगी। तो सबसे छोटी संख्या से स्टार्ट करते हैं। ये पैंतालीस वाला सबसे छोटा है, मतलब तीन बटे आठ सबसे छोटा है, और तीन बटे आठ यहाँ दिख रहा है, मतलब यही उत्तर होगा, ठीक है। इसके बाद कौन सा आना चाहिए, साठ वाला, मतलब एक बटा दो। इसके बाद आना चाहिए यहाँ पे अस्सी वाला यानी दो बटा तीन, और आखिर में आना चाहिए छियानवे वाला, मतलब चार बटे पांच, ठीक है। एक तरीका तो ये है इसको सॉल्व करने का, एक दूसरा तरीका और लिख के रखिए।
इस दूसरे तरीके से भी आप कुछ सीखेंगे। देखिए, यदि दो उचित भिन्नों का अंश और हर के बीच का अंतर समान हो है तो अधिक अंश वाला भिन्न जो होता है वो बड़ा होता है। अब यहां पर एक नया टर्म आ गया, वो होता है उचित भिन्न। उचित भिन्न मतलब ऐसा भिन्न जो एक से छोटा है। जैसे कि मैं कहूं x बटा y जो एक से छोटा है, तो x जो होता है x जो होता है y से छोटा होता है, मतलब इस भिन्न का अंश जो है हर से छोटा है। तो देखिए, इसका अंश हर से छोटा है, ये उचित भिन्न है, इसका भी अंश हर से छोटा है, उचित भिन्न है, इसका भी अंश हर से छोटा है, उचित भिन्न है, इसका भी अंश जो है हर से छोटा है, मतलब सारे के सारे जो दिए हुए वो अंश और हर में अंश छोटा है, मतलब सारे के सारे उचित भिन्न हो गए। आगे पढ़िए, उचित भिन्न में अगर अंश और हर के अंतर के बीच का अंतर समान है तो जिसका अधिक अंश होगा वो भिन्न बड़ा होता है। अब दूसरा पॉइंट देखते हैं, ठीक है, तो इसको मैं हटा देता हूं। अब अगर हम अंश और हर के अंतर की बात करें तो दो और तीन में एक का अंतर यहां, चार पांच में एक का अंतर यहां, तीन और आठ में यहां पर पांच का अंतर, इसको थोड़ा अलग रखते हैं अभी के लिए, एक और दो में एक का अंतर यहां पर भी। तो अब देखिए एक का अंतर किसमें किसमें, अंश और हर में समान अंतर आ रहा है, किसमें किसमें, पहले वाले, दूसरे वाले, तीसरे वाले में। तो जिसका अंश बड़ा होगा, जिसका अंश अधिक होगा वो भिन्न भी बड़ा होगा। मतलब सबसे छोटा अंश कौन सा हो गया, जिसका भिन्न सबसे छोटा, मतलब एक बटा दो। इससे जो बड़ा अंश होगा वो होगा दो बटा तीन, इससे जो बड़ा अंश होगा वो होगा चार बटे पांच, ठीक है। तो हमने बढ़ते हुए क्रम में जमा दिया। अब देखिए एक बटे दो के बाद दो बटे तीन और तीन चार बटे पांच। अब ऑप्शन चेक करिए, यहां पर ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ठीक है, और ये भी गलत हो गया, मतलब यही ऑप्शन बचा, क्योंकि एक बटा दो, दो बटा तीन और तीन बटा चार बटा पांच जो है वे केवल चौथे वाले में। लेकिन अगर तीन बटे आठ को भी कंपेयर करना है तो मैं एक बात जानता हूं कि तीन बटे आठ का मतलब zero point three seven five होता है, ये बात आप जानते होंगे, और एक बटे दो का मतलब होता है जीरो पॉइंट फाइव। तो जो सबसे छोटी संख्या है वो भी तीन बटे आठ से बड़ी ही है, मतलब ये तीन बटे आठ सबसे छोटी संख्या हो जाएगी और ये सही क्रम हो जाएगा। तो एक ही सवाल को हम इस तरीके से भी सीख रहे हैं, और दूसरा जो तरीका है वो भी आप इसको भी लगा सकते हो कि आप हरों का एल सी एम निकाल लीजिए और आपके अंश को कंपेयर करिए, उसके बाद बराबर करने के बाद हरों को उस तरह से भी आप कंपेयर करके लिख सकते हैं, या ये इस तरीके से भी आप उसे कर सकते हैं। आशा करता हूं दोनों तरीके आपको समझ में आए होंगे। अगला सवाल देखते हैं। तो ग्यारहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर है। देखिए हमें निकालना है दो प्लस चार प्लस छह प्लस आठ प्लस अस्सी बराबर एस है, तो एस का मान क्या है। इस सवाल को करने के लिए हमें यह जानना है कि प्राकृतिक संख्याओं का योगफल का जो सूत्र है, फॉर्मूला है, वो क्या है। तो एक एक करके सभी प्राकृतिक संख्याओं की जो सीरीज होती है उसका फॉर्मूला देखेंगे। प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं का योगफल का फॉर्मूला है n into n plus one बटे दो, इसको लिखिए। प्रथम n सम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल होता है n into n plus one, जिसके क्वेश्चन जो है हमारा इस सूत्र के ऊपर बेस्ड है, इस फॉर्मूला को यूज करके हमारा सवाल बनाया हुआ है।
प्रथम n विषम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल होता है n का स्क्वायर। प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल होता है n into n plus one into two n plus one बटे छह। और आखिर में प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योगफल होता है n into n plus one बटे दो का होल स्क्वायर। इन पांचों को आप लिख लीजिए, मैं आपको अब समझाऊंगा कि ये होता क्या है। प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं का योगफल होता है एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, ऐसा चलता रहेगा n तक। तो आखिर जो संख्या है उतने ही पद है और n का मतलब होता है कि कितने पद हैं। तो यहां पर तो कोई कंफ्यूजन नहीं होती है पहले वाले में कि n जो है जितनी संख्या है उतने पद हो जाएंगे। तो n into n plus one बटे दो करोगे तो इनके पदों के योगफल निकल के आ जाएंगे। सौ तक अगर संख्या है तो हम उसको जोड़ तो नहीं पाएंगे, तो उसके लिए हमारे पास शॉर्ट ट्रिक है, इस फॉर्मूले को लगाइए n into n plus one बटे दो, जिसमें n है कि उसमें कितने पद हैं। ठीक है, अब देखिए दूसरे वाले में आते हैं सम प्राकृतिक संख्या, मतलब पहला सम प्राकृतिक संख्या दो होता है, इसके बाद होता है चार, इसके बाद होता है छह, इसके बाद होता है आठ। तो nवां पद जो होगा, अब देखिए पहले पद में पहले का दुगना है, दूसरे पद में दो का दुगना, तीसरे पद में तीन का दुगना, चौथे पद में चार का दुगना, तो nवें पद में n का दुगना होगा, तो आखिरी पद जो होती है वो टू एन होती है, ना कि n हो। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। तो अगर मैं यहां तक चालीस तक जोड़ूं तो मेरा nवां पद क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो हम इस फॉर्मूले में क्या बैठाएंगे, बीस बैठाएंगे, n into n plus one. ठीक है, जो सवाल है वो इसी के ऊपर बेस्ड है और अच्छे से समझ में आएगा, थोड़ी देर के लिए रुकिए। अब देखिए यहां से विषम प्राकृतिक संख्या जो है, पहली विषम प्राकृतिक संख्या एक होती है, इसके बाद अगला वाला तीन होती है, इसके बाद अगला वाला पांच आएगी, फिर आएगी सात। तो इसके आगे बढ़ते रहोगे तो आखिरी पद क्या हो जाएगी, पहले पद में एक है, अगले वाले में इस चार से एक कम है यानी तीन, अगले वाले में छह से एक कम है पांच, अगले वाले में सात है जो कि आठ से एक कम है। मतलब जो सम प्राकृतिक संख्या में जो चल रही थी टू एन माइनस वन कर दोगे तो हमारी आखिरी पद निकल के आ जाएगी। जैसे कि अगर हम एक से एक प्लस तीन प्लस पांच से लेकर उन्नीस तक का योगफल आपसे निकालने की कोशिश करें तो nवां पद हमारा क्या निकल के आया, उन्नीस निकल के आया। तो मैं अगर पूछूं कि कितने पद हैं तो आप कैसे निकालोगे, आप करोगे टू एन माइनस एक बराबर उन्नीस, मतलब ये टू एन बराबर कितना हो गया, आप कहोगे टू एन बराबर हो गया बीस, मतलब nवां पद निकल के आ गया दस। और इस फॉर्मूले में आप डालोगे दस का स्क्वायर, मतलब एक से लेके उन्नीस तक का जो योगफल होता है वो दस का वर्ग होता है, मतलब कि वो सौ होता है। आशा करता हूं कि ये बात आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो nवां पद निकालने के लिए हमें इन दोनों में यानी दूसरे और तीसरे वाले फॉर्मूले में थोड़ा चौकन्ना रहना है, क्योंकि आखिरी पद जो रहता है और nवां पद जो होता है वो थोड़े अलग रहते हैं। ये वाले अगले फॉर्मूले में आइए, n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल मतलब एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, इस तरह से चलता रहेगा कहां तक, n के स्क्वायर तक। इसका फॉर्मूला है n into n plus one but into two n plus one बटे छः। ये भी आसान सी बात है। और आखिर जो संख्या है, आखिर जो फॉर्मूला है, एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब प्लस ऐसा चलता रहेगा कहां तक, n के क्यूब तक। और n के क्यूब तक अगर चल रहा है तो n into n plus one बटे दो कर लीजिए और इसका पूर्ण पूर्ण आप वर्ग निकाल दीजिए, स्क्वायर निकाल दीजिए, तो जो वैल्यू आएगा वो उसका टोटल हो जाएगा। ठीक है, तो आशा करता हूं ये योगफलों का आप जो फॉर्मूला है इसको आपने नोट कर लिया होगा। अब हम चलते हैं उस सवाल को फिर से एक बार हल करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, इस फॉर्मूले को हमें अब सॉल्व करना है, इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है दो से स्टार्ट होके चार तक गया, फिर आया छह तक, फिर आया आठ तक, ऐसा चल रहा है अस्सी तक। अब मैंने आपको बताया था आखिरी पद टू एन होता है, मतलब कि दो एन बराबर हो गया कितना, अस्सी के, तो n बराबर हो जाएगा चालीस। और मैंने बताया nवा पद अगर चालीस है तो फॉर्मूला होता है n into n plus one, जिसमें n होता है कितने पद है, तो n को इस फॉर्मूले बैठाएंगे तो चालीस इंटू इकचालीस आ जाएगा फोर्टी वन, और चार गुना मतलब वन सिक्सटी फोर और एक शून्य यहाँ पर है वन सिक्स फोर जीरो है, जो है सी उत्तर इसका होगा इस सवाल का। आशा करता हूं कि ये सवाल आपको समझ में आया होगा और फॉर्मूला को कैसे बैठाना है ये भी आप सीख चुके होंगे। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आया हुआ है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, एक सौ बत्तीस का आपको वर्गमूल प्लस वर्गमूल किसका, एक सौ बत्तीस का, फिर आपको योग निकालना है एक सौ बत्तीस का वर्गमूल प्लस एक सौ बत्तीस का वर्गमूल, इस तरह से अनंत तक चल रहा है। इसका फॉर्मूला होता है डायरेक्ट। ठीक है, इसका उत्तर तो बारह है, आप इसको दो सेकंड के अंदर सॉल्व कर सकते हो, लेकिन मैं आपको फॉर्मूला बताऊंगा, फिर मैंने ये कैसे दो दो सेकंड में निकाला वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो देखिए अगर वर्गमूल के अंदर a plus वर्गमूल के अंदर a वर्गमूल के अंदर a वर्गमूल के a, अंदर a ऐसा अनंत तक चल रहा है तो इसका फॉर्मूला होता है चार ए प्लस एक वर्गमूल प्लस एक बटे दो। तो यहाँ पर क्या a है हमारा बत्तीस, एक सौ बत्तीस है, तो इस फॉर्मूले के अंदर आप a बैठा दीजिए तो आएगा यहाँ पर चार इंटू एक सौ बत्तीस प्लस एक का स्क्वायर रूट प्लस एक बटे में दो। अब चार इंटू एक सौ बत्तीस होता है फाइव ट्वेंटी एट, ठीक है, फाइव ट्वेंटी एट होता है, प्लस एक का अंडर रूट, मतलब देखिए यहाँ पर कितना आ गया फाइव ट्वेंटी नाइन आ गया, प्लस एक बटा दो। फाइव ट्वेंटी नाइन किसका होता है, वर्गमूल अगर निकालोगे तो ये आएगा तेईस, ट्वेंटी थ्री प्लस एक बटा दो, जो कि हो गया ट्वेंटी फोर बटा दो, मतलब कितना हो गया बारह। यदि आपको ये फॉर्मूला पता है तो फॉर्मूला पता होने के बाद भी आपको दस से पंद्रह सेकंड लगेंगे इस कैलकुलेशन को करने के लिए, लेकिन यहाँ पर हमने इसको दो सेकंड में कर लिया था। ठीक है, एक और इसका वेरिएशन होता है, वो वेरिएशन समझ लीजिए, वो उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैंने जल्दी कैसे किया था। अगर यहाँ पर जो प्लस चल रहा है, यानी प्लस प्लस इस तरह से चल रहा था योगफल, इसकी जगह आप अगर घटाते हैं, यानी माइनस वर्गमूल है ए का, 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 इसका फॉर्मूला भी आपके पास है चार ए प्लस एक। ये जो प्लस था बाहर वाले प्लस के जगह माइनस आएगा, अंदर वाला प्लस ऐसे का ऐसे रहेगा और बटे में दो। इस तरह से आप फॉर्मूला लगा सकते हैं। ठीक है, अब इससे छोटा और तरीका क्या है वो समझ लीजिए। ठीक है, दो सेकंड वाला ट्रिक क्या है वो समझ लीजिए। यदि ये जो ए है, यदि ये जो ए है दो क्रमागत संख्याओं का गुणनफल है, दो क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का गुणनफल है। बात समझिएगा ध्यान से कि अगर ये जो a है दो प्राकृतिक संख्याओं का गुणनफल है n into n plus one, तो ये जो प्लस वाली चल रही है सीरीज इसका उत्तर n plus one होता है, और ये जो माइनस वाली चल रही है सीरीज इसका उत्तर n होता है। तो मैंने यहां पर देखा था कि एक सौ बत्तीस जो होता है ये होता है ग्यारह गुणे बारह, तो अगर प्लस चल रहा है तो बड़ा वाला उत्तर होगा, छोटा उत्तर नहीं होगा। अगर यहां पर सवाल पूछ लेता कि बहत्तर वर्गमूल बहत्तर माइनस में माइनस वर्गमूल बहत्तर, इस तरह से अनंत तक चल रहा है, तो मैं एक बात जानता हूं कि बहत्तर बराबर होता है आठ गुणे नौ, और क्योंकि माइनस चल रहा है तो हम छोटी वैल्यू लेंगे, बड़ी वैल्यू नहीं लेंगे, इसका उत्तर हो जाएगा आठ। आप चाहिए तो इस बहत्तर वाले सीरीज को इस फॉर्मूले से हल करिएगा, आपका उत्तर आठ आएगा। लेकिन अगर a बराबर n into n plus one नहीं हो पा रहा है आपसे, n into n plus आप वन नहीं निकाल पा रहे हो, तो आप इस फॉर्मूले को लगाइए तो भी आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो जो तरीका आपको पसंद आए ऐसे लगाइए, चाहे ऐसे लगाइए, n into n plus one करके लगाइए, उत्तर आपका आना ही है। प्लस वाले में बड़ा वैल्यू और माइनस वाले में छोटा वैल्यू। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेरहवें नंबर का सवाल आ चुका है, आइए इसको हल करने की कोशिश करेंगे। बहत्तर गुणे तिहत्तर, अठहत्तर और छिहत्तर को पैंतीस से विभाजित करने पर शेषफल कितना आएगा। तो देखिए सबसे छोटी संख्या बहत्तर को यदि मैं पैंतीस से विभाजित करता हूँ पैंतीस से, तो आप जानते हैं दो गुना सत्तर होता है, मतलब यहाँ पर शेषफल दो बच गया। अब देखिए पहले वाले का शेषफल अगर दो आया तो इस अगले वाले का शेषफल तीन आएगा, अगले वाले का यहाँ पर शेषफल आप जानते हैं आठ आ जाएगा, क्योंकि सत्तर से तो कटना ही है, अगले वाले का छह आ जाएगा। तो जो शेषफल में है दो तीन आठ छह, उसमें भी हम यहाँ पर गुणा कर लेते हैं, क्योंकि जो संख्याएं थी उसमें भी गुणा था। तो इसको अगर गुणा करेंगे तो देखिए दो गुणे आठ कितना होता है, दो गुणे आठ होता है सोलह, और तीन गुणे छह होता है अट्ठारह। और दो क्रमागत सम संख्याओं का जब योगफल निकालना होता है तो बीच की संख्या मतलब सत्रह का स्क्वायर माइनस एक करोगे तुरंत आ जाएगा, जो कि होता है टू एटी नाइन माइनस एक, टू एटी एट। बात समझ में आई? आप चाहे तो पूरा गुणा कर लीजिए, या मुझे ये ट्रिक पता है हमें कि सोलह गुणे अट्ठारह जो यानी क्रमागत सम संख्याओं का या विषम संख्याओं का अगर हम गुणनफल निकाल रहे हैं तो बीच की संख्या आप सत्रह का स्क्वायर लेकर माइनस एक करिए, तुरंत आपका गुणनफल आ जाएगा, जो कि होता है दो सौ अट्ठासी। तो इसका जो गुणनफल है टू एटी एट है। अब हमें निकालना था कि इस संख्या को पैंतीस से विभाजित करने पर शेषफल कितना आएगा। कभी भी जो शेषफल होता है दो सौ अट्ठासी आ रहा है शेषफल, लेकिन शेषफल जो होता है कभी भी संख्या से यानी जिस भाजक से आप भाज कर रहे हो उससे बड़ी नहीं हो सकती। तो हम क्या करेंगे, इस दो सौ अट्ठासी को फिर से एक बार पैंतीस से काटेंगे, और पैंतीस चार बार गुणा करने से एक सौ चालीस आता है, छह बार दो सौ दस, आठ से गुणा करेंगे तो दो सौ अस्सी आएगा, मतलब यहाँ पर शेषफल आठ आ गया। तो यही उत्तर है, शेषफल यहाँ पर कितना आएगा, आठ आएगा। ठीक है, आशा करता हूं कि ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। फोर्टीन सवाल, चौदहवां नंबर का सवाल यहाँ पर आ चुका है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। तीन अंकों की दो संख्याओं का म स यानी महत्तम समापवर्त्य तथा लघुत्तम समापवर्त्य तीस और पांच हजार छह सौ दस है, तो संख्याओं क्या है ये ज्ञात करिए।
इस सवाल को करने के लिए हमें लघुत्तम समापवर्त्य और महत्तम समापवर्त्य का एक सूत्र पता होना चाहिए। किसी भी दो संख्याओं का एल सी एम इंटू H C F, मतलब लघुत्तम समापवर्त्य गुणे एच सी एफ जो होता है, यानी महत्तम समापवर्त्य बराबर होता है संख्याओं का गुणनफल। तो हमें दिया हुआ था कि महत्तम समापवर्त्य है तीस और लघुत्तम समापवर्त्य है पांच हजार छह सौ दस। अब यहां पर जो गुणा होगा वो हमें संख्याओं का योगफल होगा। अब हमें थोड़ी ना पूरी संख्या निकालनी है तीन तीन डिजिट की, यहां पर हमारे सामने संख्या तो दी हुई है तो हिट एंड ट्रायल कर लेते हैं। अब देखिए मेरे मुझे यहाँ दिख रहा है तीस, तो तीस यहाँ पर तो छुपा हुआ है, यहाँ भी छुपा हुआ है, इधर भी है, इधर पे भी है। दूसरा देखिए अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ आपका एक पाँच सौ दस दिख रहा है, और अगर हम यहाँ पे देखें तो ये एक्चुअली पाँच सौ दस गुणे ग्यारह ही तो है ये, और इस ग्यारह को अगर मैं यहाँ भेज दूंगा, इसके साथ गुणा करने के लिए भेजूंगा तो तीन सौ तीस आ जाएगा, और इस पाँच सौ दस को अलग लिख लेते हैं। कहीं ना कहीं यही दो संख्या जो है इसके अंदर छुपी हुई है। ये तो संख्या हो ही नहीं सकती थी क्योंकि आखिर में जीरो नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ तो जीरो आना ही चाहिए और दो जीरो आने चाहिए, और दो जीरो इसी ऑप्शन के अंदर है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ भी शून्य, यहाँ पे भी शून्य है, मतलब दो शून्य तो बनने ही चाहिए ना। इस ऑप्शन में बन रहा था ना इस ऑप्शन में बन रहा था, केवल सी ऑप्शन जो है वही उत्तर है। आशा करता हूँ कि इन दोनों का गुणनफल करके इनका जो गुणनफल है वो बनना चाहिए, और हम ऑप्शन यूज करके इसको सॉल्व कर रहे हैं। ना भी हो तो आप अरेंज करके बना ही सकते हैं, इसको पूरा आपको सॉल्व करना पड़ेगा और हिट एंड ट्रायल से ढूंढना पड़ेगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। इस संख्या को पांच से विभाजित करने पर शेषफल कितना बचेगा। देखिए इसको सॉल्व करने के पहले मैं आपको एक छोटा सा सूत्र इसका बताना चाहता हूं, तो इसको आप नोट करके रखिए। देखिए अगर हम ए एक्स प्लस एन, जब ए एक्स प्लस एन को x से विभाजित करते हैं तो शेषफल बचता है n के के की घात n, ठीक है। और अगर ए एक्स माइनस एन को जब x से विभाजित करते हैं तो माइनस के के पावर n जो होता है ये हमारा शेषफल बचता है। लेकिन अगर n एक सम संख्या निकल गई, n एक सम संख्या निकल गई तो आप जानते हैं माइनस के पावर में अगर सम संख्या होती है, ऋणात्मक संख्या के पावर में घात में अगर सम संख्या होती है तो बाहर एक धनात्मक संख्या निकल के आती है, तो इसलिए यहां पर तो माइनस नहीं आएगा। लेकिन अगर यहां पर हम n को विषम संख्या लेते हैं तो माइनस के घात में अगर विषम संख्या है तो यहां पर क्या होगा, आपका एक ऋणात्मक संख्या ही निकल के आएगी, ठीक। अब हमारा जो सवाल था उस सवाल में ये k एक था, ये जो k था वो एक था, तो हमारा सवाल और थोड़ा आसान हो गया। जब k एक हो जाता है, जब k एक हो जाता है तब देखिए क्या होगा, हमारे पहले वाले में शेषफल कितना आ जाएगा, एक के घात यहाँ पर कितना आ जाएगा, एक के घात n होगा, मतलब एक ही बचेगा। लेकिन दूसरे वाले में जब हमारा यहाँ पर माइनस एक है, जो सवाल हमारा यहाँ पर है, तो हमारा जब n सम होता है तो शेषफल एक बचता है, लेकिन n जब विषम होता है तो शेषफल माइनस एक बचता है। इसको आप नोट करके रखिए। शेषफल हमारा दूसरे वाले में कितना, माइनस वन बच रहा है, इसको आप नोट कर लीजिए, फिर मैं आपको उसका उत्तर सॉल्व करके बताता हूं, ठीक है।
आशा करता हूं कि आपने इसको लिख लिया होगा। अब देखिए उस सवाल को कैसे हल करना है। तो यही सवाल था जो हम हल करने की कोशिश कर रहे थे। अब देखिए इसको आप पांच के मल्टीपल में प्लस वन या माइनस वन में लिख सकते हैं क्या? आपका जवाब होगा बिल्कुल लिख सकते हैं जी। कैसे लिखेंगे? आप देखिए इस संख्या को ऐसे लिख सकते हैं, seven eight nine zero minus एक के पावर में संख्या जो है वो आ गई पांच एट नौ और तीन। मुझे बस यही देखना है कि ये विषम संख्या है कि सम संख्या है, कितनी बड़ी संख्या है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। ये एक विषम संख्या है और हमारा जो x था वो था पांच, और ये जो संख्या है इसको हम डिवाइड कर रहे हैं, विभाजित कर रहे हैं इससे, और ये हमारा ए एक्स के फॉर्म में है। कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कि पांच का गुणांक है, पांच का मल्टीपल है, ठीक है, तो ए एक्स के फॉर्म में तो जरूर होगा। आप जानते हैं इस संख्या को जब पांच से विभाजित करेंगे तो माइनस एक के पावर एक विषम संख्या आएगी, और माइनस एक की घात विषम संख्या मतलब हमारा जो शेष बचेगा ये हमारा शेष बचेगा। आपको एक बात और जाननी होगी कि शेष फल जो होती है ना तो कभी भाजक से बड़ी होती है और ना ही कभी ऋणात्मक होती है। तो अगर ऋणात्मक संख्या निकल के आ गई तो करना क्या है, इसमें आप एक बार और संख्या को जोड़ दीजिए। संख्या को तब तक जोड़ते रहेंगे जब तक एक धनात्मक संख्या नहीं आती। तो माइनस एक आ गया तो प्लस पांच एक बार कर लीजिए तो चार आएगा और शेषफल जो होगा उसका चार होगा, ठीक है। तो शेषफल जो होती है ना तो कभी ऋणात्मक होती है, नेगेटिव होती है, ना तो कभी कभी भाजक से बड़ी होती है। तो अगर ऋणात्मक आ गई तो भाजक को तब तक जोड़ते रहिए तब जब तक आपको एक धनात्मक संख्या ना मिल जाए। आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा कि माइनस एक में प्लस चार कर पांच कर देंगे तो हमारा जो शेषफल है वो चार बचेगा। उत्तर आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। सोलहवां प्रश्न आ चुका है, ये फिर से आपके सरलीकरण से है, लेकिन अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो काफी टाइम लग जाएगा। तो आपको एक सूत्र पता होना चाहिए अलजेब्रा का, जो कि है देखिए ए के क्यूब प्लस बी के क्यूब होता है ए प्लस बी गुणा में A square minus A B plus B square, ठीक है। ये फॉर्मूला हमें यूज करना है। तो देखिए अगर हम इस फॉर्मूले को यूज करके इसको सॉल्व करेंगे तो आप देख पा रहे हैं कि मेरा ए जो है ये seven seventy seven fifty three है, ठीक है। ये हमारा ए स्क्वायर का काम कर रहा है seven seventy three into the this, और बी स्क्वायर का काम आपका ये कर रहा है। मतलब देखिए ए हो गया आपका सेवन फिफ्टी थ्री और बी हो गया आपका two forty seven B square minus में ए बी मतलब माइनस में इन दोनों का गुणनफल, मतलब हमारा जो अंश है उसमें ये संख्या बैठी हुई है, मतलब हमारा अंश क्या बन गया आपका हो गया A square minus A B plus B square, तो हमारा अंश है। और बटे में हम देखते हैं तो आप देख पा रहे हैं ये तीन बार गुणा हो रही है, तीन बार गुणा हो रही है, तो A cube plus B cube यहां बटे में चला गया तो ये हो जाएगा A cube plus B cube. बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब देखिए इसका जो वैल्यू होता है वो होता है A plus B into A square minus B square minus A B plus B square. तो इन दोनों को काटोगे तो ऊपर से यहां पर ए प्लस बी बचेगा, ए प्लस बी बचेगा, मतलब हमारा जो उत्तर है वो हो गया one by seven fifty three plus two forty seven, और forty seven plus fifty three करोगे तो सौ आएगा, मतलब सौ, और दो प्लस सात होता है नौ, और एक कैरी फॉरवर्ड मतलब एक हज़ार बन गया, एक बटे एक हज़ार, मतलब ए उत्तर है इसका। ठीक है, अगर सरलीकरण करने जाओगे तो कितना समय लगेगा, लेकिन ये जो फॉर्मूला है काफी महत्वपूर्ण है। तो ऐसे कुछ और महत्वपूर्ण सूत्र देख लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ और महत्वपूर्ण सूत्र है, इसको आप लिख के रखिए कि a plus B का होल स्क्वायर होता है a square plus two a b plus b square, और माइनस यहाँ पे आ जाएगा तो टू ए बी के जगह यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, a plus b whole square plus a minus b whole square होता है टू इंटू ब्रैकेट में a square plus b square, और यहां पर प्लस की जगह माइनस करोगे तो इधर पे आपका फोर ए बी निकल के आ जाएगा। ठीक, a square minus b square होता है a plus b into a minus b. ये पांच फॉर्मूले आपने लिख लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला फॉर्मूला देखते हैं। A plus b whole cube होता है a cube plus b cube plus three a b into a plus b, और यहाँ पर प्लस की जगह माइनस अगर आ गया, a minus b whole cube होता है a cube minus b cube, जहां जहां यहाँ b था उसकी जगह माइनस बी डाल दीजिए, तो ये माइनस बी क्यूब और ये माइनस थ्री ए बी और ए माइनस बी हो जाएगा। आशा करता हूं ये समझ में आया होगा। इस फॉर्मूले के ऊपर हमारा सवाल बेस था, ये तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अगला यहाँ पर b के जगह माइनस बी क्यूब होगा, तो यहाँ a minus B और a square plus b square और ये हो जाएगा प्लस का ए बी। आशा करता हूं आपने इसे भी नोट कर लिया होगा। अगला सूत्र देखते हैं, a plus b plus c का होल क्यूब जो होता है इसका फॉर्मूला होता है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. लेकिन हमने इस ब्रैकेट को बना दिया और टू को यहां से बाहर निकाल दिया। इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। A cube a plus b plus c whole cube होता है a cube plus b cube plus c cube plus three into a plus b plus into b plus c into c plus a. ठीक है, एक आखिरी फॉर्मूला और इसको भी नोट करके रखिए कि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c होता है a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus of c a. यदि हम मान लेते हैं कि ये ए प्लस बी को जीरो मान लेते हैं, थोड़ी देर के लिए इसको अगर जीरो मान लिया तो ये हमारा दाहिने तरफ का जो चीज है वो जीरो हो गया, मतलब a cube plus b cube plus c cube minus three a b c बराबर जीरो होगा। यदि मैं इस minus three a b c को दूसरी तरफ भेज दूं तो ये रिजल्ट मिलेगा कि a cube plus b cube plus c cube is equal to three a b c. कब? जब a plus b plus c बराबर जीरो है तब। आशा करता हूं कि ये फॉर्मूले आपने लिख लिए होंगे। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो जितने भी फॉर्मूले हमने देखे उन सभी फॉर्मूले से आपका क्वेश्चन आ सकता है। सत्रह नंबर का सवाल करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, पांच अंक की सबसे छोटी संख्या जो पंद्रह, आठ, बारह और अट्ठारह से विभाजित है। तो इन सभी संख्या का हमें निकालना है लघुत्तम समापवर्त्य। तो ये जो बारह होता है, बारह का मतलब होता है चार गुने तीन, प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे हैं हम लोग। अब ये पंद्रह का मतलब होता है तीन एक प्राइम नंबर, पांच अगला प्राइम नंबर, अट्ठारह का मतलब होता है दो गुणे नौ, ठीक है। तो दो अलग प्राइम नंबर है, तीन अलग प्राइम नंबर होता है, तो तीन दो बार था तो हमने इस तरह से लिख दिया। तो इसका जो लसा होगा, लघुत्तम समापवर्ती, मतलब क्या कहते हैं इसे इंग्लिश में एल सी एम। एल सी एम जो होगा वो हो जाएगा आपका, यहां से देखिए आ रहा है आपका आ, चार सबसे बड़ा संख्या है प्राइम नंबर में, इसको निकाल लेते हैं। फिर तीन में सबसे बड़ा प्राइम नंबर तीन, इसे भी बाहर कर लीजिए, और यहां से पांच आ रहा है, तो ये चार गुणे पांच हो गया आपका बीस गुणे नौ मतलब अट्ठारह निकल के आ गया, एक सौ अस्सी निकल के आ गया, ठीक है। तो अब सबसे छोटी हमें क्या करनी है, ये तो सबसे छोटी संख्या है जो कि इन तीनों संख्या से कटेगी, लेकिन हमें निकालना था सबसे छोटी पांच अंकों वाली संख्या। क्या आप सबसे छोटी पांच अंकों वाली संख्या जानते हैं? आपका जवाब होगा बिल्कुल जानते हैं जी। और आप कहेंगे कि दस हजार जो होता है ये सबसे छोटी पांच अंकों वाली संख्या है, लेकिन हमें ऐसी सबसे छोटी पांच अंकों वाली संख्या चाहिए जो एक सौ अस्सी से कटे, क्योंकि एक सौ अस्सी से कटने का मतलब है वो संख्या बारह से भी कटेगी, वो संख्या पंद्रह से भी कटेगी, वो संख्या अट्ठारह से भी कटेगी। तो हम क्या करेंगे, इस संख्या को एक सौ अस्सी से विभाजित कर लेते हैं। आप जानते हैं पांच बार काटोगे तो नौ सौ से जाएगा और नीचे सौ शेष बच जाएगा, एक और जीरो नीचे आ गया, फिर से आप पांच बार काटोगे तो नौ सौ से जाएगा, फिर से एक बार शेष बच गया सौ। कहने का मतलब अगर पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या को एक सौ अस्सी से विभाजित कर रहे हैं तो सौ शेष बच रहा है, मतलब उसमें सौ अधिक है। एक सौ अस्सी से तो काटते जा रहे थे लेकिन आखिर में सौ एक्स्ट्रा बच गया, यानी ये सौ नहीं कटने वाला। तो आप बोलेंगे भाई तो इस सौ को घटा दीजिए उसमें से, तो दस हजार में से हम क्या करेंगे, सौ को घटा देंगे। तो सौ को घटाते साथ ऐसी संख्या आ जाएगी जो एक सौ अस्सी से पूरी तरह से विभाजित हो गई। लेकिन यहाँ पे गड़बड़ी ये हो गई कि हमें पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या निकालनी थी। अगर दस हजार पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या है, इसमें यदि आप एक भी घटाओगे तो चार अंकों की संख्या बन गई कि नहीं बन गई। तो ये जो संख्या है इसमें तो हमने सौ माइनस कर दिया, सौ माइनस करने से ये पांच अंकों की संख्या नहीं रह गई, ये रह गई अब चार अंकों की संख्या। तो इसे वापस अगर पांच अंकों की संख्या बनानी है, मतलब इस संख्या में हमें एक सौ अस्सी और जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये सौ काटने पर माइनस करने पर एक ऐसी संख्या निकल के आई जो एक सौ अस्सी से पूरी कटेगी, उस संख्या में एक सौ अस्सी और जोड़ देते हैं तो वो संख्या भी एक सौ अस्सी से कटेगी, साथ ही साथ वो संख्या जो है पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या निकलेगी। यदि हमारा सवाल होता कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या निकालिए जो इन सबसे कटने वाली है, तो हमारा ये एक सौ अस्सी यहां पर जोड़ने का काम होता ही नहीं, हमारा जो उत्तर होता वो यहीं तक सीमित रहता। लेकिन हमें इसको पांच अंकों की संख्या भी बनानी है तो सौ घटाने के बाद एक सौ अस्सी और जोड़ना पड़ेगा। मतलब देखिए दस हजार में कुल मिला के हमें क्या करना है, एक सौ अस्सी माइनस सौ मतलब अस्सी जोड़ना है, मतलब उत्तर जो हो जाएगा ये डी उत्तर जो है ये सही सवाल।
आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। ना सिर्फ इतना, अगर यहाँ पर सबसे बड़ी पांच अंकों की संख्या क्या नि, आ, निकालने को सवाल आता तो भी मैंने बता दिया कि आपको क्या करना था, वो भी मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया। ठीक, तो यहाँ पर अभी हमने पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या को जो इन सबसे विभाजित होगी उसका क्या मेथड है वो हम सीख लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सरलीकरण का एक सवाल यहाँ पे आया हुआ है। सरलीकरण के लिए हमें पता होना चाहिए we BODMAS. भाई अंग्रेजी में एक शब्द होता है we BODMAS. इस we BODMAS के ऊपर हमारा जो है सरलीकरण चलता है। सबसे पहले विनुकुलम का मतलब होता है बार ब्रैकेट, मतलब कि अगर दो गुने तीन प्लस चार हमें निकालना है, इसके ऊपर अगर बार ब्रैकेट लगा हुआ है तो हम ये जानते हैं कि मल्टीप्लिकेशन पहले होता है और एडिशन यानी कि आपका जोड़ना बाद में होता है। लेकिन अगर आप एडिशन के ऊपर विनिकुलम लगा देते हो, कहने का मतलब बार ब्रैकेट लगा देते हो, तो पहले आपका प्लस होगा, मतलब इसका उत्तर हो जाएगा दो गुने सात जो कि हो गया चौदह। आशा करता हूं इस विनिकुलम का मतलब क्या है आप समझ चुके होंगे। बार ब्रैकेट, इसके बाद ब्रैकेट आते हैं। ब्रैकेट में भी ये जो है ओपन ब्रैकेट पहले आता है, बाद में करली ब्रैकेट और उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट। तो ब्रैकेट के अंदर भी पहले ये होता है, सेकंड नंबर पर ये होता है और तीसरे नंबर पर आपका स्क्वायर ब्रैकेट सॉल्व होता है। ब्रैकेट्स के अंदर भी प्रायोरिटी चलती है। ठीक, इसके बाद देखिए ऑफ होता है। ऑफ का मतलब होता है गुणा करना। फिर आएगा आपका डिवीजन, डिवीजन का मतलब होता है विभाजित करना। एम आता है मल्टीप्लीकेशन मतलब गुणा, फिर एडिशन, फिर सब्सट्रैक्शन। देखिए गौर करने वाली बात यह है कि ऑफ का मतलब भी गुणा होता है, डिवाइड का मतलब और मल्टीप्लिकेशन का मतलब भी गुणा होता है। लेकिन यदि मैं sixty four divided by eight of eight करूं और sixty four divided by eight multiplied by eight करूं तो ऑफ का मतलब भी, भी गुणा होता है और एम का मतलब भी गुणा होता है। लेकिन लेकिन आप जानते हैं कि ऑफ पहले होता है, we BODMAS का मतलब पहले ऑफ होगा बाद में डिवाइड होगा, मतलब का आपको पहले करना होगा। मतलब देखिए अगर यहां पर आपका दिया हुआ है का, तो पहले आपका का होगा बाद में आपका गुणा होगा। तो देखिए आठ का आठ क्या होता है सिक्सटी फोर, मैंने कहा पहले आठ का आठ करना मतलब सिक्सटी फोर आ गया, और सिक्सटी फोर विभाजित करोगे सिक्सटी फोर से तो एक आएगा। लेकिन दूसरे वाले में आपका विभाजन पहले होता है, गुणा बाद में होता है, तो सिक्सटी फोर विभाजित करोगे आठ से तो आठ आएगा, और गुणे में आप बाद में आठ करोगे तो पहले विभाजन हो गया, तो उत्तर कितना आ गया सिक्सटी फोर। तो देख रहे हैं आप, एक बार एक आ रहा है, दूसरी बार सिक्सटी फोर आ रहा है। तो ये चीज का हमें ध्यान रखना है we BODMAS से, और इस तरह से हमें किसी भी सवाल को हल करना है। आइए अब इस सवाल को हल करने की कोशिश करते हैं। तो इस सवाल में सबसे पहले तो हमें ब्रैकेट सॉल्व करना है, क्योंकि ब्रैकेट ही सबसे पहले दिख रहा है। तो थ्री पॉइंट एट तो एज it is रहेगा, माइनस इस ब्रैकेट के अंदर डिवाइड और मल्टीप्लाई में पहले डिवाइड होता है, हम जानते हैं पहले डिवाइड होता है, तो four point two divided by यहाँ पर विभाजित कर रहे हैं दशमलव सात से तो छह आएगा। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, छह गुने तीन करना है जो कि होता है अट्ठारह, प्लस अब बाहर आएंगे तो यहाँ पांच पांच और मल्टीप्लाई में है आपका दो, और देखिए अब अगर x divided by a by b है, ये बराबर होता है x multiplied by b by a, छोटी सी बात है, ठीक है। अगर x division में आप कुछ कर रहे हैं तो गुणे में b by ए हो जाएगा। तो हम डिवीजन में यहाँ पर कितना कर रहे थे, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव यानी दशमलव पांच का मतलब होता है एक बटा दो। तो मैं कह रहा हूं कि इसको आप गुणे में डाल दीजिए, गुणे में डाल के एक बटे दो का उल्टा कर दीजिए, क्योंकि अगर डिवीजन में a बटा b है तो गुणे में b बटा a हो जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिए, ठीक है। तो अब देखिए तीन दशमलव आठ माइनस में आपका आ जाएगा, ये कितना हो गया आपका, हो गया अट्ठारह, प्लस में पांच इंटू दो इंटू दो होता है बीस। अब चाहे तो आप पहले प्लस कर लीजिए बाद में माइनस। तो देखिए प्लस इसमें करेंगे, तीन दशमलव आठ में प्लस करोगे इसको तो आ जाएगा प्लस का दो, क्योंकि ये माइनस आठ है, समझ में आ रहा है कि नहीं। ये प्लस एक्चुअली किस में हो रहा है, इसमें प्लस हो रहा है। तो अगर हम इसको जोड़ेंगे इसमें तो ये हो जाएगा आपका तेईस पॉइंट आठ माइनस अट्ठारह है, ये बात समझ में आई। और ये माइनस अट्ठारह करने पर आएगा फाइव पॉइंट एट, और यही इसका उत्तर है, सही उत्तर सी है, ठीक है। आशा करता हूं कि आपको समझ में आएगा। माइनस का अट्ठारह है वो, माइनस के अट्ठारह में अगर आप प्लस भी जोड़ोगे तो माइनस अट्ठारह प्लस बीस का मतलब कितना होता है, यहाँ पर दो आएगा, बात समझ में आ रही है। और दो को जब आप इसमें जोड़ोगे थ्री पॉइंट एट में तो आपका फाइव पॉइंट एट उत्तर आएगा। आशा करता हूं ये अट्ठारह नंबर का सवाल आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल भी सरलीकरण से है, देखिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। थ्री एक्स बटे सात गुणे दो वाई बटे पांच बराबर कितना दिया हुआ है, दस दिया हुआ है, ठीक। तो हमें क्या निकालना है, x और y का मान यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है, तो हम पूरा सॉल्व नहीं करेंगे। देखिए पूरा सॉल्व करने जाओगे टाइम लगेगा। देखिए सात इंटू तीन होता है इक्कीस प्लस x बटे सात और गुणे यहाँ पर हो जाएगा दस प्लस y बटे पांच, ठीक है, बराबर है दस के। तो हम क्या करेंगे, इस सात गुणे पांच का मतलब क्या होता है, आप कहोगे यहाँ बटे में पैंतीस है, इस पैंतीस को हम भेज देते हैं यहाँ पर तो गुणे में पैंतीस हो जाएगा, मतलब ये पूरा का पूरा कितना बन गया, आप जानते ही हो जाएगा तीन सौ पचास। अब देखिए हमने क्या किया, इस x और y के टर्म्स में यहाँ पर हमने साढ़े तीन सौ ला दिया। अब x और y को पूरा थोड़ी निकालना है, यहाँ पर हमारे पास चार ऑप्शन है, देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है। यदि मैं तीन डालूंगा तो यहाँ चौबीस आ जाएगा और चौबीस गुणे यहाँ पर कितना हो गया, चौदह हो गया। यहाँ पर तो शून्य है ही नहीं, तो यहाँ पर तो ये शून्य आ ही नहीं सकता, ये तो उत्तर नहीं होगा। सेम चीज यदि मैं पांच और सात डालता हूँ तो छब्बीस और सत्रह, तो शून्य तो लास्ट में बनेगा ही नहीं। चार और तीन डालता हूं तो पच्चीस और तेरह, यहाँ पर भी शून्य नहीं बनेगा। बच गया आखिरी वाला, तो यहाँ पर आएगा आपका पच्चीस गुणे चौदह, यहाँ पर डेफिनेटली आपका शून्य बन रहा है, इसका वैल्यू तीन सौ पचास ही होता है और ये जो डी उत्तर है यही सही जवाब है, ठीक। आशा करता हूं कि ये अप्रोच आपको समझ में आया होगा, इस तरह का सवाल हमें कैसे लगाना है आप निश्चित ही करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देख, तीन बटे एक स्क्वायर इंटू टू स्क्वायर, फिर आ गया पांच बटे दो स्क्वायर इंटू तीन स्क्वायर, ठीक है, सात बटे तीन स्क्वायर इंटू चार स्क्वायर, ऐसा चल रहा है उन्नीस बटे नौ स्क्वायर इंटू दस स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर आ, मजे की बात यह है कि ये जो तीन है, ये तीन का मतलब होता है दो स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, और नीचे में आप देख पा रहे हैं यहाँ एक स्क्वायर इंटू दो स्क्वायर है कि नहीं।
तो अगर मैं यहाँ एक स्क्वायर इंटू दो स्क्वायर लिखूं और इसको मैं खोलने की कोशिश करूं तो ये बन जाएगा एक बटे एक स्क्वायर माइनस एक बटे दो स्क्वायर। और दूसरा ये जो पांच है, ये पांच का मतलब तीन स्क्वायर माइनस दो स्क्वायर करोगे तो पांच ही तो आता है। तो कहने का मतलब ये जो पांच बटे दो स्क्वायर इंटू तीन स्क्वायर है, इसको हम लिख सकते हैं एक बटा दो स्क्वायर माइनस एक बटा तीन स्क्वायर, ठीक है। सॉल्व करोगे तो नौ माइनस चार आएगा जो कि पांच ही होता है, ठीक। अगला वाला सात जो है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये जो उन्नीस है इस उन्नीस बटे नौ स्क्वायर और दस स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, आखिर तक हम लिख सकते हैं एक बटा नौ स्क्वायर माइनस एक बटा दस स्क्वायर, क्योंकि दस स्क्वायर होता है सौ, नौ स्क्वायर होता है इक्यासी और सौ माइनस इक्यासी मतलब उन्नीस ही होता है, ठीक। तो देखिए ये काटा पीटी सीरीज बन जाती है। अगर हम इसको पूरी तरह से सॉल्व करेंगे, एक का एक एक बटे एक स्क्वायर माइनस एक बटा दो स्क्वायर बन गया, यह पहला वाला टर्म। अगला जो टर्म है इसका मतलब क्या है, प्लस में एक बटा दो स्क्वायर माइनस में एक बटा तीन स्क्वायर। अगला वाला जो है एक बटा तीन स्क्वायर माइनस एक बटा चार स्क्वायर, इस तरह से चलता रहेगा। और आखिर वाला जो टर्म है वो बन गया एक बटे नौ स्क्वायर माइनस एक बटे दस स्क्वायर। तो देखिए ये जो काटा पीटी सीरीज है इसमें सब कुछ कट जाता है, केवल आखिरी वाले का आखिरी टर्म सेकेंड टर्म और पहले वाले का पहला टर्म बचता है। देखिए यहां से ये माइनस का एक बटे दो स्क्वायर प्लस का एक बटे दो स्क्वायर कटा कि नहीं कटा, माइनस का एक बटे तीन स्क्वायर और प्लस का एक बटे तीन स्क्वायर कट जाएगा। ये माइनस का एक बटे चार स्क्वायर जो है यहाँ पे प्लस का एक बटे चार स्क्वायर उससे कट जाएगा। और ये जो प्लस का एक बटे नौ स्क्वायर है ये पिछले वाले का यहाँ से एक माइनस का एक बटे नौ स्क्वायर आएगा वो कट जाएगा। मतलब कि पहले वाले का पहला टर्म और आखिरी वाले का आखिरी टर्म, माइनस का एक बटे दस स्क्वायर होता है सौ और इसका एल सी एम सौ आएगा और ऊपर आ जाएगा सौ माइनस एक जो कि हो गया निन्यानवे बटे सौ, ठीक है। बी उत्तर जो है ये सही जवाब है। बीस का जो सही जवाब है वो हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन, बी ऑप्शन। आशा करता हूं कि ये आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला सवाल आ गया, इसके लिए हमें एक सूत्र जानना है, वो है कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। मतलब कि देखिए कॉम्पोनेंडो का मतलब होता है प्लस एक, डिविडेंडो का मतलब होता है माइनस एक। तो अगर a बटा b बराबर c बटा d है तो a plus B बटे a minus B बराबर c plus D बटे c minus D होता है। लेकिन यदि हम यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पर कुछ है ही नहीं नीचे में, तो बटे में हम क्या करेंगे, दो बटा एक लिख लेंगे। अब देखिए इसको सॉल्व करने जाएंगे तो रूट तीन plus x minus root तीन माइनस एक्स है, ठीक है, माइनस है कि प्लस है, ठीक है। ये हमारा a हो गया, इसमें प्लस में आप क्या करेंगे, रूट तीन प्लस एक्स माइनस रूट तीन माइनस एक्स, ठीक है, यही तो होगा ना। हम क्या कर रहे हैं, a plus B बटे a minus B कर रहे हैं। वैसे ही आप यहां से देखिए रूट तीन plus x plus a plus b और a minus B है तो यहां पर आ जाएगा प्लस रूट तीन माइनस एक्स और प्लस में आ जाएगा रूट, सॉरी यहां पर माइनस होगा, तो यहाँ पर अब माइनस होगा, माइनस में आपका आ जाएगा रूट तीन प्लस एक्स, और माइनस का माइनस होता है, माइनस का माइनस ये हो जाएगा आपका प्लस रूट तीन माइनस एक्स, ठीक है। और is equal to यहाँ पर देखिए दो बटा एक है, तो दो बटा एक मतलब दो प्लस एक हो जाएगा और बटे में दो माइनस एक हो जाएगा। यहाँ तक आपको मेरी बातें समझ में आ गई होगी। देखिए ये ये दोनों कट गया और यहाँ पर नीचे में तीन प्लस एक्स और तीन प्लस एक्स कट जाएगा, मतलब देखिए ये हो गया आपका तीन प्लस एक्स प्लस तीन प्लस एक्स, मतलब दो इंटू तीन प्लस एक्स आ गया और बटे में दो इंटू रूट के अंदर तीन माइनस एक्स आ गया, तो दो से दो कट गया और यहाँ पर दो प्लस एक मतलब तीन और नीचे में यहाँ पर एक आ गया। यहाँ तक आपको मेरी बातें समझ में आ गई होगी। पहला स्टेप जो है कॉम्पोनेंटो डिविडेंडो लगाकर हमने ले आया। अब देखिए इस घात के अंदर हमको x निकालना था, तो जब तक के ये वर्ग है वर्ग है वो जब तक के वर्ग रहेगा तब तक हम यहाँ पर नहीं निकाल सकते। तो अगर हम यहाँ पे उसका होल स्क्वायर कर देते, इसका भी होल स्क्वायर कर देते हैं, तो देखिए ये आपका बन जाएगा तीन प्लस एक्स बटे में तीन माइनस एक्स, तीन माइनस एक्स, ये आपका बन जाएगा नौ बटे एक। अब हम क्या करेंगे, फिर से कॉम्पोनेंटो डिविडेंडो लगाएंगे। जैसे ही आप कॉम्पोनेंटो डिविडेंडो इसमें लगाने जाओगे तो आएगा तीन प्लस एक्स प्लस तीन माइनस एक्स और बटे में तीन प्लस एक्स, माइनस में ये होगा तो माइनस तीन और माइनस का माइनस एक्स होता है प्लस का एक्स, और यहाँ आ जाएगा नौ प्लस एक बटे नौ माइनस एक। तो देखिए कितना आ गया, आसान सी बात है। इसके बाद आपका हो जाएगा तीन प्लस एक्स, एक्स कट गया, तीन प्लस तीन हो गया छः, बटे में तीन तीन कट गया यहाँ पर, तो यहाँ पर बच गया टू एक्स और is equal to यहाँ से आ गया आपका दस बटे आठ। तो अगर हम इसको काट देते हैं, तीन से कटेगा ही, और ये आपका बन गया पाँच बटे चार, और तो x बन जाएगा आपका तीन और चार गुणे करोगे तो बारह बन जाएगा, बटे पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो x बराबर कितना आ गया आपका बारह बटे पाँच, मतलब ये जो डी ऑप्शन है ये सही उत्तर है, ठीक है। आशा करता हूँ कॉम्पोनेंटो डिविडेंडो को कैसे हम अप्लाई कर रहे हैं इस तरह के सवाल में जहां आपको प्लस और माइनस में टर्म सेम लग रहा है, समझ लीजिएगा ये कॉम्पोनेंटो डिविडेंडो का सवाल है और उसी को लगाकर आपको ये सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। बाईस नंबर का सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है। एक कक्षा में तीस छात्र हैं जिनका औसत आयु दिया हुआ है पंद्रह वर्ष, इनमें से छह छात्रों का औसत अगर सोलह है तो शेष का कितना है बताइए। देखिए अगर मैं यहाँ से पहले तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि औसत जो होता है पदों का योगफल बटे पदों की संख्या है। तो अगर तीस छात्रों का योग निकालते हैं, तीस छात्र जो है इनका यदि हम योगफल निकालते हैं, आप जानते हैं योग जो होता है, योग क्या होता है, योगफल जो होता है औसत गुणे पद होता है। तो औसत यहाँ पर कितना है आपका होगा पंद्रह गुणे पद जो है वो है तीस, यानी हो गया साढ़े चार सौ, फोर फिफ्टी। और जो इनमें से छह हैं इनके योग की बात करते हैं तो आ जाएगा औसत, मतलब सोलह दिया हुआ है औसत, गुणे छह कर दोगे तो छियानवे आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स। तो बचे हुए जो चौबीस है, चौबीस का योगफल निकाल पाएंगे कि नहीं निकाल पाएंगे?
क्योंकि इन तीस में से छह का योगफल आ गया चार सौ पचास में से छियानवे, तो यहाँ से पचास बन गया था, चार में से एक दस में से छह गया तो बचा चार, और चौवालीस में से नौ जाएगा तो पैंतीस आएगा। अब ये चौबीस का योगफल है, तो क्या हम औसत निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं जी, क्योंकि औसत होता है योगफल बटे संख्या। तो हमारा जो औसत हो जाएगा तीन सौ चौवन बटे चौबीस हो जाएगा, और बारह से काटने दो से काटने पर यहाँ बारह, यहाँ से दो से काटोगे तो आ जाएगा एक सौ सतहत्तर, ठीक है। और ये हो गया एक बार जाएगा आपका, फिर चार बार जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस के बाद आपका नौ बच रहा है तो नौ बटे बारह आ गया, मतलब ये बारह चौदह वर्ष हो गए, चौदह वर्ष तो होगा। और बारह बट नौ बटे बारह में नौ बटे बारह साल है, नौ बटे बारह साल मतलब इसमें बारह महीने गुणा करोगे तो बचेगा नौ माह, नौ माह, ठीक है। यानी जो डी ऑप्शन है ये सही उत्तर है, ठीक। आशा करता हूं कि ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा पूरी तरह से जो हमने यहाँ पर किया। लेकिन देखिए यहाँ पर और भी छोटा तरीका है, और भी छोटे तरीके से इसको समझिए। देखिए हमें दिया हुआ था तीस लोगों का जो औसत है वो औसत कितना है, आप कहोगे पंद्रह का औसत है, ठीक है। इसमें से छह लोगों का औसत जो है वो है सोलह का। तो बात समझिए, हमको अब चौबीस का औसत निकालना है। बहुत ही लॉजिकली मैं आपको समझाऊंगा, देखिए समझिएगा। तीस का औसत पंद्रह था, यदि छह का औसत भी पंद्रह होता तो चौबीस का औसत भी कितना होना था, पंद्रह ही होना था। बात समझ में आ रही? तीस का औसत कितना था, पंद्रह था। जो छह थे उनका औसत यहां पर कितना बढ़ गया, एक से औसत बढ़ गया। छह लोगों में एक से औसत बढ़ा, मतलब हर एक व्यक्ति एक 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 करके छह एक्स्ट्रा लेकर गया होगा, मतलब इनको ये सहन करना पड़ेगा छह का लॉस। बात समझ में आ रही है? हर एक व्यक्ति जो है इन छह में पंद्रह के औसत से एक एक्स्ट्रा लेकर गया, यानी कुल योग में ये लोग ने छह ज्यादा ले गया। तो अगर वहां छह ज्यादा ले गए तो यहाँ पर इनके लिए छह कम बचेगा कि नहीं, और ये जो छह कम बचेगा ये चौबीस लोगों में बंटने वाला है, मतलब एक बटा चार हो गया औसत में। तो अगर हम इसको ऐसे लिख देते हैं चौदह प्लस एक लिख लेते हैं, इस पंद्रह को माइनस में एक बटे चार हो गया, मतलब ये हो गया चौदह वर्ष, और यहाँ पे आ जाएगा आपका तीन बटे चार वर्ष। तीन बटे चार वर्ष का मतलब बारह महीने से गुणा करेंगे तो ये कटेगा तीन बार, मतलब तीन गुने तीन का मतलब क्या होता है, नौ महीने। मतलब ये देखिए चौदह वर्ष तो हो गया और नौ माह और आ गया, मतलब कि डी ऑप्शन जो है सही उत्तर है। तो इसे हम कहते हैं डिविएशन। आप इसे डिविएशन से लगाइए या पूरा फॉर्मूले से लगाइए, बात एक ही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसका औसत हमें निकालना है दो सौ पांच, तीन सौ दो, एक सौ आठ, चार सौ तीन और तीन दो सौ दो, ठीक है। तो औसत तो हम जानते ही है, पदों का योगफल बटे पदों की संख्या। तो देखिए बहुत सिंपल सी बात है कि एक सौ आठ को अगर मैं दो सौ दो में जोड़ता हूँ या तीन सौ दो में जोड़ता हूँ, इन दोनों को जोड़ेंगे तो बताइए बन जाएगा चार सौ दस की नहीं बनेगा।
इन दोनों को यदि हम जोड़ते हैं तो ये बन जाएगा आपका छह सौ पाँच, और छह सौ पाँच में यदि दो सौ पाँच को जोड़ोगे तो आ जाएगा आठ सौ दस। अब ये तीन संख्याओं का योगफल, दो संख्या का योगफल, दोनों को जोड़ोगे तो आ जाएगा बारह सौ बीस। तो सबका योगफल निकल गया, लेकिन हमें तो औसत निकालना था। तो औसत होता है संख्याओं का योगफल बटे जितनी संख्या है पांच से। तो बारह सौ जो होता है ये दो सौ चालीस बार कटता है, लेकिन बीस और बच गया तो बीस यहाँ पर चार और देगा, मतलब दो सौ चौवालीस जो है इसका औसत निकल के आ गया। ठीक है, आशा करता हूं कि ये समझ में आ गया होगा। औसत के ऊपर सवाल है, बहुत ही सरल सा सवाल था ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी दिया हुआ है, तो हमें A is to B is to C यानी इनका अनुपात निकालना है। ठीक है, यदि इतना हमें दिया हुआ है तो हमें इन सब का अनुपात क्या है ये हमें निकालना है। तो देखिए टू ए बराबर है थ्री बी बराबर है फोर सी। थोड़ा सा यहाँ पर शायद इंग्लिश में ट्रांसलेशन जो है टाइपिंग एरर हो गया होगा। इसको अगर हम बटे में बारह कर लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है, हमने इसको बता दिया, आपको समझा दिया। ठीक है, क्या दिया हुआ है, टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी है, तो ए बी सी का अनुपात हमें निकालना था। तो ये देखिए हमने लिख दिया यहाँ पर, अगर टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी है तो दो तीन चार का लघुत्तम समापवर्त्य बारह होता है। इसको यदि हम काटेंगे यहाँ पर बचेगा तीन, तीन से काटोगे तो यहाँ बचेगा आपका चार, दो से काटोगे यहाँ बचेगा आपका छः। मतलब ए बटा छः बराबर है बी बटे चार बराबर है सी बटे तीन। ठीक है, तो इसका मतलब हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही उत्तर है। इनका अनुपात जो है वो छह अनुपात चार अनुपात तीन है। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। एक व्यक्ति के पास कुछ मुर्गियां हैं और कुछ बकरियां हैं, उनके पैरों की संख्या एक सौ चालीस है, तो सिरों की संख्या और सिर की संख्या जो है अड़तालीस है, तो मुर्गियों की संख्या क्या होगी। ठीक है, इस सवाल को करने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन एक तरीका है एलिगेशन से, यानी मिक्सर मिश्रण का जो तरीका होता है उससे हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो अगर यहाँ पर सारे के सारे जो है पैर जो है वो हमको औसत दिया हुआ है उसका एक सौ चालीस, यदि सारे के सारे यहाँ पर मुर्गियां होती और सारे के सारे यहाँ पर बकरी होते तो हमारे पास अड़तालीस क्या है, अड़तालीस सिर है, तो गुने में दो करोगे तो मुर्गियों के जो पैर होते हैं वो होते हैं छियानवे। और यहां पर हम लिखेंगे क्या, आप जानते हैं चार गुने हो जाता, मतलब छियानवे का और दुगना एक सौ बानवे इनके पैर हो जाते। अब देखिए हमने यहाँ लिखा हुआ है कि इनकी जो संख्याओं का अनुपात होता है, यहाँ पे आप लिखते हैं ए टू माइनस ए और उस तरफ आप लिखते हैं ए माइनस ए वन। हमेशा ये बीच की जो संख्या होती है एक से बड़ी दूसरे से छोटी होती है, तो बड़ी संख्या में से एक सौ बानवे में से आप एक सौ चालीस माइनस कर दीजिए और इस तरफ आप क्या लिखेंगे, एक सौ चालीस माइनस छियानवे करके लिखेंगे।
ठीक है, एक सौ चालीस माइनस वन फोर्टी करेंगे तो यहाँ पर देखिए कितना आ रहा है, आप कहोगे ये बन गया आपका बावन, और इस तरफ आपका कितना आ रहा है, आप कहोगे यहाँ से चालीस में से यहाँ चार बचा और चालीस में से आपका नौ जाएगा तो यहाँ पर चौवालीस बचेगा। मतलब जो संख्या है वो हो गई आपकी twenty six is to twenty two, मतलब छब्बीस और बाईस का अनुपात बन रहा है। मतलब मुर्गियों की जो संख्या है वो कितनी है, छब्बीस है, क्योंकि छब्बीस प्लस बाईस यदि हम करते हैं तो ये बन रहा है अड़तालीस, अड़तालीस, और वहां पर भी आपका अड़तालीस ही बन रहा था। मतलब कि देखिए अगर ये टोटल अड़तालीस बराबर अड़तालीस है तो ये छब्बीस बराबर छब्बीस बराबर कितना हो जाएगा, डी जो है ये आपका सही उत्तर है। आशा करता हूं कि ये सवाल आपको समझ में आया होगा कि छब्बीस हमारे पास क्या है, मुर्गियां है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल यहाँ पे आया हुआ है, राकेश और मनीष मनोज का जो औसत आयु है वो है पंद्रह, मनोज और अजय जो है इनका दिया हुआ है आपको बारह। फिर बोल रहा है कि राकेश और अजय का औसत आयु जो है वो तेरह है, तो मनोज का औसत आयु क्या होगा ये निकालना है। देखिए हमें औसत दिया हुआ है राकेश और मनीष का, राकेश प्लस मनोज का जो औसत आयु है बटे में दो करेंगे तो बताइए कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है हमें पंद्रह। इसके बाद हमें दिया हुआ है मनोज और अजय, मनोज और अजय, मनोज और अजय का औसत आयु, औसत आयु मतलब बटे में दो होगा, ये कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है बारह। और लास्ट में अजय और कौन है, अजय के साथ कौन है, राकेश है, इनका औसत आयु दिया हुआ है तेरह। तो करना क्या है, हमें इनमें से मनोज का आयु निकालना है ना, मनोज का आयु निकालना है। तो मनोज का आयु निकालने के लिए देखिए मनोज इसमें है, मनोज इसमें है, मनोज इसमें नहीं है। तो शॉर्ट ट्रिक ये है कि इन दोनों को जोड़ दीजिए, यानी पंद्रह प्लस बारह को जोड़ दीजिए क्योंकि दोनों में मनोज है, और जिसमें मनोज नहीं है उसको घटा दीजिए तेरह। तो देखिए कितना आ गया, चौदह आ गया, यही मनोज का औसत आयु होगा। ठीक है, ये शॉर्ट ट्रिक है। पूरा सॉल्व करना है तो इसको जोड़ दीजिए, एम एम दो बार है, ए ए दो बार है, आर आर दो बार है, मतलब two into M plus A plus R बन गया। और देखिए बटे में यहाँ पर दो है तो ये तो कट ही जाएगा, और इसको आप जोड़ोगे पंद्रह प्लस बारह, बारह प्लस ये हो गया चालीस। ठीक है, तो M plus A plus R चालीस है, और यहां से आपको मिल जाएगा A plus R, A plus R कितना है, छब्बीस है। तो A plus are छब्बीस है और M plus A plus R चालीस है, इन दोनों को घटाओगे तो A plus R A plus R cut जाएगा, और M बराबर कितना आ गया, चालीस माइनस छब्बीस, यानी कि कितना आ गया, चौदह आ गया। आप इस तरह से भी निकाल सकते हो, चाहे मैंने जो बताया इन दोनों को जोड़ के तीसरे वाले को घटा दीजिए, वैसे भी आप निकाल सकते हैं। ठीक है, अगला यहाँ पर देखिए दिया हुआ है एक बाल्टी में चालीस किलोग्राम किलो, किलो लीटर होगा, किलो लीटर जो है दूध था, इसमें से चार किलोग्राम जो है वो दूध निकाला जाता है और इसके स्थान पर भर दिया जाता है क्या, पानी। ठीक है, इसके स्थान पर पानी भर दिया जाता है। इसके बाद इसे दो बार और दोहराया जाता है दोहराया जाता है तो अंत में मिश्रण में जो बची हुई दूध है वो कितना है। इसके लिए आप फॉर्मूला लिख लीजिए कि अंत में जो दूध की मात्रा होती है वो प्रारंभ में शुद्ध दूध की मात्रा इंटू एक माइनस जितना प्रतिस्थापित किया जा रहा है उस दूध की मात्रा बटे में प्रारंभ में शुद्ध दूध की मात्रा, और घात में आपको एन लिखना है। घात में एन लिखोगे यानी कि देखिए अगर जो दूध है दूध की मात्रा जो बची हुई है, शेष है, उसको हम लिखेंगे। तो देखिए सबसे पहले कितना था हमारे पास, चालीस था, <clears throat> तो चालीस आ जाएगा। डायरेक्ट फॉर्मूला है वन माइनस चार आप प्रतिस्थापित कर रहे हो और प्रारंभ में चालीस है। और इस कार्य को कितने बार दोहराया गया, पहली बार तो आपने एक बार दूध निकाला और उसमें पानी भर दिया, और यह क्रिया को आपने दो बार और दोहराया। दो बार और दोहराने का मतलब शुरू से आपने इसको तीन बार इस कार्य को किया, तो चार से कटेगा तो दस आएगा। तो चालीस इंटू एक माइनस एक बटे दस होता है नौ बटे दस का होल क्यूब, मतलब ये हो गया चालीस इंटू सेवन ट्वेंटी नाइन बटे एक हजार। दस से कटेगा तो बताइए कितना हो गया, फोर इंटू नौ होता है कितना, thirty six, four into two होता है आठ प्लस एक करोगे ग्यारह, फिर आ गया अट्ठाईस, चार इंटू सात होता है अट्ठाईस प्लस एक उनतीस बटे सौ, मतलब इसका उत्तर हो गया twenty nine point six kilolitre है ये, ठीक है। किलोग्राम गलती से लिखा गया होगा, टाइपिंग एरर होगा, किलोलीटर है ये। इतना हमारे पास कितना होगा जो दूध है इतना बचेगा, ठीक है। डायरेक्ट सवाल इसके ऊपर आ सकता है रिप्लेसमेंट के ऊपर, और इस फॉर्मूले से आपको वो सॉल्व करना है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, ठीक है। तीन सवाल और हम देखने वाले हैं। देखिए ये सवाल है, किस अनुपात में सात रुपए सात दशमलव दो रुपए प्रति किलोग्राम चावल के साथ पांच दशमलव सात किलोग्राम प्रति चावल को मिलाया जाए ताकि परिणामी मिश्रण छह दशमलव तीन हो जाए। तो देखिए आप फिर से इसको एलिगेशन से लगा सकते हैं, बहुत ही आसान सा सवाल है कि सात दशमलव दो वाले को हम मिला रहे हैं किसके साथ, पांच दशमलव सात के साथ, ताकि परिणामी जो मिश्रण है वो हो गया छह दशमलव तीन। तो हम एलिगेशन लगाएंगे तो यहाँ लिखेंगे छह दशमलव तीन माइनस पांच दशमलव सात, और इस तरफ आप लिखेंगे सात दशमलव दो माइनस छह दशमलव तीन, जो कि देखिए अनुपात में आ जाएगा यहाँ पे दशमलव छह और यहाँ पे आ जाएगा दशमलव नौ। तीन से काटोगे तो दो दशमलव तीन हो गया, मतलब ये जो है इनका अनुपात है मिलाने का, क्योंकि ये अनुपात क्या आता है क्वांटिटी का, मतलब कि इनके मात्राओं का अनुपात निकल के आता है, तो दो अनुपात तीन जो है इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन है, बस इसमें थोड़ा सा और हमने यहाँ पर दस प्रतिशत और विक्रय मूल्य लगा दिया। देखिए किस अनुपात में साठ रुपए प्रति किलो वाले चाय को पैंसठ रुपए प्रति किलोग्राम वाले चाय के साथ मिलाना चाहिए ताकि मिश्रण को अड़सठ दशमलव दो रुपए प्रति किलोग्राम बेचने पर दस प्रतिशत का लाभ हो। तो देखिए हमें पहले दिया हुआ है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य दिया हुआ है हमें, किसका किसका दिया हुआ है, दो चाय पत्तियों का क्रय मूल्य दिया हुआ है। तो पहले वाले का क्रय मूल्य साठ रुपए प्रति किलोग्राम है, दूसरे वाले का पैंसठ है। और मिलाने पर क्या आपको जो मिश्रण दिया हुआ है इस मिश्रण का क्रय मूल्य दिया है? आपका जवाब होगा नहीं जी, हमें तो बोला गया था कि इतने प्रति किलोग्राम पर बेचने पर, माने हमें दिया हुआ है विक्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य अगर हमें दिया हुआ है तो क्या हम क्रय मूल्य निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें दिया हुआ है कि लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत दिया हुआ है कि दस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, और दस प्रतिशत का लाभ का मतलब होता है, दस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा दस, मतलब कि अगर क्रय मूल्य हमारा दस है तो हमारा विक्रय मूल्य जो हो जाएगा वो ग्यारह हो जाएगा। दस हमारा क्रय मूल्य प्लस एक करोगे ग्यारह हमारा विक्रय मूल्य। और सवाल में ग्यारह बराबर कितना दिया हुआ है, अड़सठ पॉइंट दो रुपया दिया हुआ है, तो क्रय मूल्य दस बराबर कितना होगा, आपका जवाब होगा अड़सठ पॉइंट दो बटे ग्यारह कर लीजिए, ये हो गया एक यूनिट बराबर, और इसमें गुणे दस कर लीजिए क्योंकि हमें दस यूनिट का वैल्यू निकालना है। ग्यारह बराबर अड़सठ पॉइंट दो, इसको काटोगे तो आ जाएगा छह दशमलव दो और गुणे में दस मतलब ये हो गया बासठ, सिक्सटी टू, ठीक है। अब ये दस यूनिट का वैल्यू है मतलब क्रय मूल्य का। अब यहां पर हम एलिगेशन लगा सकते हैं। हमेशा जो बीच की संख्या होती है एक से बड़ी होती है और दूसरे से छोटी होती है, तो यहां पर अड़सठ दशमलव दो लगाकर अगर आप करने जाओगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर आ जाएगा आपका sixty five minus sixty two और इस तरफ आ जाएगा sixty two minus of sixty, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे अनुपात लगा, लगाते हैं तो तीन अनुपात दो हो जाएगा और इसी अनुपात में हमें मिलाना था, ए जो है इसका सही उत्तर है, ठीक। आशा करता हूं कि ये आपको समझ में आया होगा। अगर विक्रय मूल्य पर आपको दिया हुआ है मिश्रण का अनुपात और लाभ प्रतिशत दिया हुआ है और इन दोनों का क्रय मूल्य दिया है, तो पहले क्रय मूल्य निकालिए, उसके बाद आप एलिगेशन लगाएंगे, ठीक। अगला सवाल यहाँ पे आया हुआ है, देखिए एक व्यापारी के पास एक हज़ार किलो चीनी है जिसको आठ प्रतिशत और अट्ठारह प्रतिशत में बेचा जाता है, तो चौदह प्रतिशत के लाभ होता है इसे कुल में, तो अट्ठारह प्रतिशत पे कितनी चीनी बेची गई। तो फिर से यहाँ पर देखिए दो भागों में बांटने की बात हो रही है, तो एलिगेशन कहीं ना कहीं लगेगा। हमारे पास एक हज़ार केजी टोटल चीनी थी जिसको हमने दो बाटों में बा, दो पार्ट में बांटा। पहले वाले को आठ प्रतिशत लाभ पे बेचा, दूसरे वाले को अट्ठारह प्रतिशत लाभ पे बेचा। कुल में जो हो रहा है चौदह प्रतिशत का हमें लाभ हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस तरफ लिखेंगे अट्ठारह माइनस चौदह और इस तरफ लिख देंगे चौदह माइनस आठ। तो अनुपात की अगर बात करते हैं, अट्ठारह माइनस चौदह होता है चार और चौदह माइनस आठ होता है छह, मतलब दो अनुपात तीन में हमने इसको बांटा होगा। किसको बांटा, इस दस एक हजार को हमने दो अनुपात तीन में बांटा। दो वाले को हमने आठ परसेंट में दिया, तीन वाले को हमने अट्ठारह प्रतिशत में दिया। तो हमें लिखा निकालना था कि अट्ठारह प्रतिशत में कितनी चीनी बेची गई। तो आपका जवाब होगा भाई हमने यहाँ पर तीन भाग दिया है और ये तीन भाग कितने में दिया हुआ है, टोटल पांच में दिया हुआ है। तो पांच मल्टीप्लाइड बाय एक हजार कर लीजिए और एक हजार इससे कटता है दो सौ बार, तो तीन गुना दो सौ करोगे तो छह सौ किलोग्राम आ जाएगा। सो सी उत्तर जो है ये इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक। आशा करता हूं कि ये आपको समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को हम यहाँ पर रोकते हैं और ये जो तीस सवाल हमने लिया हुआ है इसमें ना सिर्फ आपका रिवीजन हुआ होगा बल्कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट भी आपने नए सीखे होंगे। रिवीजन के साथ साथ कॉन्सेप्ट भी आपने कुछ कुछ सीखा होगा। इस वीडियो में यहीं पे मिलते हैं, कल इसी समय में मिलेंगे पार्ट टू गणितीय जो योग्यता है उसके साथ कुछ नए टॉपिक्स के साथ। धन्यवाद। यहाँ पर इस वीडियो में अभी इतना ही। Thank you.
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।